सब्सक्राइब आपका इस नए सेशन में क्या होता है पावले ऑल शाज़ड़ पॉर्ट इस वाट आई नीड और पूरा सिस्टमाटिकली सम्स थियोरी प्रैक्टिकल सब करवा दूंगा मैं इस में इस चैप्टर में तोड़ा थियोरी पार्ट भी है अगर वह भी आप लोग आपको चाहिए अलग से तो प्लीज कमेंट में मुझे बताओ जैसे कुछ चैप्टर जैसे रिस्क मैनेजमेंट है फैनेंचल पॉलिसी स्टार्ट फाइन सेक्रेटिजेशन यह सब के मैंने वीडियो डाल दिया यूट्यूब पे अगर आपको बाकी चैप्टर के भी रिव अच्छे लगड़े हों लेक्टर तो प्लीज लाइक एंड शेर करना मत भूलना अपने फ्रेंद्स एंड कलीक के साथ विल बी रियली ऑफ ग्रेट है तो में यह सब्सक्राइब आपकी अगर जूनियर जिनको रेगुलर या फास्ट्राइक बैच करना एक्जाम औरिएंट बेस्ट फॉर 1.5 देश एक्जामिनेशन और गाइस अंब बैट नोट चलो स्टार्ट करते हैं वर्जोज एक्पूशिशिंश्ट्राइब इस चैप्टर इस मैंने क्या किया है जितने भी अपने कॉंसेप्स है ना उसी के साथ एक्जाम्पल्स ले लिए और एक्जाम्पल सीधे मॉडूल के लिए तो क्या साथ साथ में अपना इस question में practically क्या हो रहा है पता है कि अपन कोई concept पढ़ेंगे और majority of the time 60 to 70 percent of the time उसी concept से related मैंने question ले लिया कोई विकम्स इसी इन चैप्टर लाइक मर्जर अक्विजिशन स्पेशली के आपके साथ में एक question हो otherwise typically अगर मैं पढ़ाऊंगा आपको swap ratio या for that matter कोई higher concept जैसे acquirer wants the same EPS MPS then it will become difficult for you to just interpret formula formula को apply करना जब तक नहीं आएगा आपको आप कैसे सम को solve कर पाओगे it is not possible at all so what I have done is साथ में ही ले लिया है आप लोग भी उसी साब से ही इसको guys approach करना के अपना यह देखो अभी जैसे यहाँ पर है calculate EPS post merger now if I have to show you calculation of EPS post merger यह देखो example ले लिया साथ साथ में target company wants to keep same EPS post merger यह लेको मैंने उसका example ले लिया तो क्या connect हो जाएगा फटा फटा अधर्वाइस और formula में कैसे करवा हूँ या not possible राइट यह देखो acquirer wants to keep same EPS का और एक example नहीं यहाँ पर यहाँ पर ता target company wants to keep same EPS यहाँ पर acquirer wants to keep the same EPS post merger फिर उसका example ले लिया so that's how I have you know molded this chapter specifically and I'm sure उससे आप लोगों को काफी help होगा right चलो भाई let the game started with this chapter mergers acquisitions and corporate restructuring तो सबसे पहले है ना मैंने क्या किया है पता है क्या एक basic से concept से start किया है जो in general इस chapter में आगे पूरे time पर यूज आने वाले है इसके लिए मैंने बोला कियार चलो इसको है ना एक general formula करके दिखाई देता हूँ और वह is called as market capitalization तो market cap एक बहुत इंपोर्टेंट टर्म है प्रैक्टिकली जो यूज होता है अब सुनो मैं इसको कैसे breakdown कर रहा हूँ ध्यान से उसको समझने की कोशिश करना ठीक है so market price per share can also be written as P ratio into EPS इसको है न मैंने मेरा जो revision कर वा है business valuation उसमें आप लोगो एक एक चीज बताइए P ratio क्या होता है EPS क्या होता है अभी यहां पर मैं focus कर रहा हूं एक formula से दूसरा formula derive करने के उपर so that is what my focus is P ratio का मतलब क्या होता है for every earning that you are going to make that a company is going to make उसके लिए कितना times shareholder पैसा देने को ready है EPS अगर 2 रुपे से बढ़ा और यह अपना है 10 तो for every रुपी 10 times extra P ratio extra देने को ready a shareholder that is called as MPS तो 2 से बढ़ा एकर EPS multiply by 10 20 अपना market price पर share करके हो जाएगा now look at this so can I say P ratio can be written as MPS upon EPS yes sir EPS can be written as NPAT upon number of equity shares बरावर अपने को पता है EPS EPS क्या होता है net profit after tax minus preference dividend upon number of equity shares अब आजाओ वापस से MPS के उपर तो क्या अब मैं MPS के लिए formula P E ratio into into EPS को कैसे लिए NPAT upon number of equity shares करके लिख सकता हो yes sir कोई problem नहीं है तो कभी कभी question आपको शायद EPS ना दे तो आप P ratio into NPAT upon number of equity shares करके भी लिख सकते है this is not the formula that I want to teach you अब वापस से समझना market capitalization is equal to market price percent into number of equity shares yes sir हम लोग को यह चीज़ भी पता है कोई problem नहीं है अब सुनो therefore market capitalization is मेरे red चीज़ को देखना MPS MPS is PE ratio into net profit after tax upon number of equity shares यह देखो यह इधर जो MPS है ना इसको आज इसको आज इस उठाके मैंने यहां पर लिख दिया MPS क्या हो गया मेरा PE ratio into NPAT upon number of equity shares यहां पर यह जो आपको यह जो चीज़ थी यह इधर आ गई करेक्ट अच्छा market cap होता क्या MPS into number of equity shares यह सर तो MPS तो मैंने लिख दिया into number of equity shares यह सर तो यह दोनों cut हो गया and आगे अपन लोग यह concept को use कर सकते हैं क्या यह कि market capitalization is also equal to net profit after tax into PE ratio क्योंकि कुछ questions है जहां पर आपको MPS calculation के लिए कुछ दिया ही नहीं होगा पर आपको market cap calculate करना होगा तो आप कैसे calculate करोगे it is PE ratio into net profit after tax hence proved बस एक general formula है जो आगे यूज होने वाला है तो मैंने इसको यहां पर यूज करके बाद है भी आगे कहीं पर आएगा तो अपने को tension नहीं है क्या समझ में आया आपको क्या क्या formula क्या समझ में आया आपको लिख लेते हैं तो पहला formula derived किया है हम लोग ने क्या that market capitalization is equal to market capitalization is equal to ध्यान रखना NPAT into TE ratio और यह अपने प्रूव कर दिया है एक दूसरे को अब tension नहीं है अब आगे बढ़ते हैं अब आजाते हैं में concept के ओपर concept of mergers acquisition from the POV point of view of companies the company that purchases another company is called as आज से उस company को अपन लोग प्रण लेते हैं कि हम उसको भुलाएंगे acquiring company and the company that is bought is called as the target company तो acquiring company बोलते हैं acquirer company बोलते हैं and the company that is being bought is called as the target company जिसको अपन लोग acquire करने वाले हैं ठीक हैं अब एक company दूसरे company को acquire कर ली है तो सामने वाला जो acquire हो रहा है वो बोलेगा कि चल भाई हमारे को चाहिए कुछ या तो पैसा दो हमारे को या तो हमारे को कुछ तुमारी company का equity shares दो तो पहला concept है जहां पे वो बोलता है कि ठीक है हम तुमारे को हमारी company के equity shares देंगे कितना equity shares देंगे that is dependent on something called as a swap ratio समझे क्या समझो न मैं आपको बोलता है आपकी एक company है बहुत बड़ी मेरी उससे भी बड़ी company है मैं आपको बोलता हूँ चल भाई तेरी company मेरे को दे दे आप क्या बोलोगे हां मैं मेरी company तेरको देता हूँ बट सामने मुझे क्या देगा या फिर मुझे सामने equity shares दे अपनी company का आज की तारीख में majority of merger and acquisition deals it is the shares which are exchange तो मैं बलता हूँ ठीक है मैं acquirer company हूँ तू target company है मैं तेरको मेरी company के shares दोंगा but मैं तेरको मेरी company के कितने shares दोंगा that depends on the swap ratio समझ मैं swap ratio क्या होता है it is a rate that an acquiring company will offer its own shares in exchange for target company shares during a merger or acquisition अब मैं आपको अगर मेरी company के shares दे रहा हूँ तो किस basis पे दोंगा it could be on the basis of earning per share कितना है सामने मेरा earning per share कितना है उसके comparison में दे सकता हूँ या it could be market price per share या it could be net asset value it could be anything P ratio तो वो अपन लोग जो internally decide करेंगे उस basis पे यह swap ratio swap का मतलब होता है exchange exchange ratio decide होगा तो swap का मतलब होता है क्या बेटा exchange उसके बीच में ये exchange ratio decide किया जाएगा समझ में आ गया yes sir समझ में आ गया अब एक example है swap ratio का वो example को we will study अपने को आइडिया आ जाएगा A limited acquirer company wants to acquire T limited and has offered a swap ratio क्या swap ratio दिया है say one is to two का swap ratio दिया है उसका मतलब interpretation देखो means one share of acquirer for every two shares of target company तो तेरी कंपनी में कितने शेयर है sir मेरी कंपनी में एक लाख वन लाख शेयर है ध्यान से समझना आपकी कंपनी का एक लाख शेयर है and एक शेयर है 10 रुपे का एक शेयर है 10 रुपे का तो कितना हुआ sir total 10 लाख रुपे का ठीक है fair enough मेरी कंपनी का मेरी कंपनी का भी से for example एक लाख शेयर जी है मेरी कंपनी का भी से for example एक लाख शेयर जी है बट मेरी कंपनी का एक शेर है दींस रूपे का कितने ka 20 रूपीज का मेरी कंपनी का इक सेर अब आ आप लोग लॉजिकली सोच समझके बता और आपकी company का एक शेर है द्स रूपे का एक लाग शेर है तौं टो टोटल दस लाग का वैलु Σेरमा ओसा है ille तो आप लोगो 10 लाग रुपए मिल जाएगा, जितना आप value deserve करते थे, उतना आपको मिल गया, swap ratio उस तरह से determine होता है, कि जो target company है, उसको भी कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, तो मैं उतना shares दूँगा, कि target company के value के साथ, या तो EPS के साथ, या तो MPS के साथ, या तो market cap के हो जाएगा, वो question बताएगा अपने को, अब अब यहाँ पे क्या basis पे दिया है, वो नहीं बताए, बट मैंने आपको खाली एक idea दे दिया, that this is how swap ratio basically is calculated, तो एक वापस से मैं example देता हूँ, कि बहुत swap ratio अगर मेरे को decide करना है, समझो दो company है, एक है target company, एक है acquirer company, बराबर है target company बोलता है, यार मेरे company के पास एक लाग शेर, जो और एक share का value है 10 रुपया, तो total तो यार 10 लाग रुपया है ना, हाँ sir, बट सामने, acquirer company जो है ना, वो बोलता है, कि boss मेरे पास भी एक लाग शेर है, मेरी company के पास भी, ये deal होने के पहले एक लाग शेर है, बट मेरा एक share है 20 रुपय गा, अब तू मेरे को बता, क्या करूँ मैं, मतलब क्या करना चाहिए मेरे को, तो आप target company खुद सामने से बोलेगा, सुन, तेरा एक share है 20 रुपय गा, मैं बोलेगा, भाई देख मेरे को total 10 लाग का value चीए, मैं बोलेगा, तो तू ऐसा कर मेरे को है ना, इतना shares लिया, तो वो बोलेगा, कि 2 के सामने, एक share मैंने अपना ले लिया, तो इसाया मेरे को मिल रहा है, अक्वाइरर कम्पनी का, सामने मेरे पास कितना है, मेरे पास है target company का, यह इतना, मेरे पास shares है, इस हिसाब से बन गया हमारा swap ratio, तो यह जो लाइन का इंटरप्रिटेशन है ना इसका मतलब यह होता है that one is to two अगर आपको question में लिखा हुआ मिले तो मतलब क्या कि बॉस अगर 10 लाइक है टार्गेट कंपनी का and one is to two है तो it will get one share of acquirer company for two shares of target company समझ में आई बात उसी के नीचे मैंने और एक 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 जांपल दिया है जिसको आपको इंटरप्रेट करके मुझे कमेंट्स में बताना है बताओ क्या करेक्ट उसका इंटरप्रेटेशन यह है कि पाच टार्गेट कंपनी के शेर्स के लिए चार अक्वाइरर शेर्स के जब आपको swap ratio given हो example for swap ratio when it is directly given जो बहुत कम होगा अगर यह हुआ तो इसका मतलब यह रहा अपना फॉर्मिला क्या बन गया वन इस्टू और जब 4 इस्टू 5 बना आपन लोग ने बनाया है तो क्या बना say 1 lakh into अपने को बोला क्या 4 shares of acquirer for 5 shares of target so कितना मिल जाएगा आपको कैना इससे 80,000 acquirer का shares मिल जाएगा इसको अगर मिर को यहाँ पर present करके बताने तो into 4 by 5 which is 80,000 shares of acquirer company किसको मिलेगा target company को but this formula will be used when when swap ratio is given तो जब swap ratio given हो तब आपको क्या करना है shares of target company चाहिए तो आप लोगों के लिए लिखवा देता हूँ ऐसे तो एक्दम बच्ची सी चीज है shares of target company multiply by swap ratio multiply by given swap ratio multiply by given swap ratio कोई पूछे तो बताना कि हम आ रहे हैं चलो shares of target company into given swap ratio total shares of acquirer company post merger तो अब तक यहां पर यह example को मैं continue करता हूँ अगर तो अब तक acquirer company के पास थे 1 lakh shares अब अगर वन इस्टू वाला ratio बैटा हो तो 50,000 shares उसने दे दिये target company को तो 1 lakh 50,000 shares हो गया या फिर हो सकता है या फिर हो सकता है या फिर हो सकता है 1 lakh shares थे और अभी अपना 4-5 वाला हो तो 80,000 shares उसने दिये target को तो कहना इसे यह हो गया कितना 1 lakh 80,000 shares समझ में आई आई आप लोगों को after the shares swap is done, we will now check the total shares of acquirer company post merger done, क्या होगा, acquirer company owned shares plus new acquirer company shares given to target company, new shares given to target company वो भी add हो जाएगा, यहाँ पर मेरा बन जाएगा total shares of acquirer company post merger अगर इसको in terms of formula दिखाने है तो number of shares of A plus B, acquirer plus target, number of shares acquirer के कुद के, plus number of shares of target into swap ratio, यह जो formula तुम लोगो यहाँ पर मैंने बताया था, shares of target company into given swap ratio, यह finally यहाँ पर आई गया as a implementation, यह यहाँ पर आई गया as a implementation, got it guys, आयोग समझ में आ रहा होगा, example immediately मैंने आप लोगो यहाँ पर दे दिया है as usual, so two lakh shares acquirer का है, one lakh shares target का, calculate the number of shares if swap ratio directly given to be 0.5, तो अपन लोग क्या करते है, number of shares, अगर directly दिया है, तो क्या number of shares of target company into swap ratio, number of shares of target company into swap ratio, 50,000, two lakh है already, two lakh 50,000 shares हो जाता है, of shares of new company, which is the acquirer company post-merger, बहुत देखेंगे, आप लोग यहाँ पर कह लिगा है, post-merger, समझ गये सब, तो basic से अपन लोग build-up करते जा रहे, next क्योपर आते है, and that is calculation of post-merger earnings of acquirer company, भाई, अब अपनी company का shares, तुमारे को दिया है, तो तुमारा earnings भी तो अब हमारा हुआ, are we understanding guys, बस यहाँ पर यही चीज अपने को ध्यान में रखनी है, we have given the shares, तो अब total number of shares, आगे target company और acquirer company के मिला के, अब target company का, जो earnings है, वो मेरा हुआ, वो मेरा हुआ, मुझे हक है, so once the target company is acquired, the acquirer company will calculate its post-merger earnings, earnings after tax of target company before merger, अब वो मेरे हुए, earnings after tax of the acquirer company after merger, plus अगर, किन्तु परंतु, जरूरी नहीं आएगा, अगर कोई merger gains हो रहा है, synergy benefits on account of merger है, तो वो भी add हो जाएगा, if it is there, it will be specifically given, specifically it will be given, if, इदर लिख देता हो, if specifically given, अगर specifically दिया है, तो ही ये merger gains आएगा, क्या आएगा ये merger gains में, वो लोग question में देंगे, that okay, as a result of merger, the total earnings will increase by 10 lakh rupees, तो जो pre-merger target का था, pre-merger acquirer का था, वो तो आए गई, plus यहाँ पर ये जो merger के हुझे से आ रहा है, वो भी add हो जाएगा, total अपने को मिल जाएगा, post earnings of acquirer company, क्या मिल जाएगा अपने को, post merger earnings of acquirer company, समझ में आ गया अपने को, और अगर मेरे पास post merger का earnings आ गया है, अगर मेरे पास total number of shares post merger आ गया है, correct, कैना इससे इन दोनों से, yes, post merger EPS, अब मैं calculate कर सकता हूँ, so new EPS after merger will be, earnings after tax before merger of acquirer, earnings after tax before merger of target and merger synergy gains अगर हुआ है, तो plus upon old shares of acquirer upon new shares of target, और इसको अगर एकदम, in terms of formula लिखना है, तो यह available है, मैंने आप लोगों के लिए एक छोटा सा example लिया है, let's quickly discuss that, so example for calculating the EPS post merger, so earnings after tax है, दोनों का A का भी, और T का भी divide by number of shares, जो अपने को मिल जाएगा, earning per share जो अपने को अभी, चाहिए ने individual level है, अपने को total level पे चाहिए, तो total level पे मैं देखता हूँ, कि मेरे पास earnings after tax है, 5 lakh rupees का, तो यह मैंने ले लिया, 2 lakh rupees का, यह मैंने ले लिया, 1 lakh का मेरा synergy gains है, total 8 lakh आ गया, total number of shares है, 1 lakh वो तो ही है, अब 50,000 का मेरे को, 0.5 का swap ratio, ER मतलब exchange ratio बेटा, ER मतलब exchange ratio बैट रहा है मेरा, 0.5 का तो 50,000 into 0.5, 50,000 into 0.5, यह आता है, 1 lakh 25,000, so 8 lakh divided by 1 lakh 25,000 मैं करता हूँ, it will be 6.4 EPS post merger, EPS post merger, है, समझे गड़ू, अब next concept है, if target company wants to keep the same EPS or MPS post merger, यह देखो मैं आपको समझाने के लिए, एक simple सा example लेता हूँ, जो आपको connect कर वाँगा, suppose मेरी company है, और आपकी company है, मेरी company का EPS है 10 रुपीज, आपकी company का भी EPS है 10 रुपीज, suppose you are the target, I am the acquirer, मेरा EPS है, I am the acquirer, मेरा EPS है 10, आप target हो, आपका भी EPS है 10, 10 रुपीज, दोनों का, आप मुझे बताओ, जब आपके, अगर आपके एक लाख shares है, तो आप मेरे से कितने shares expect करोगी, और आपको same EPS रखना है, तो कहना है से आप बोलोगे, sir, मेरे पास एक लाख shares है, मेरा EPS 10 है, आपका भी EPS 10 है, तो आप मेरे को एक लाख shares दो, तो आपना सब चीज टैली हो जाएगा, मैं बोला, एकदम बराबर, सही है, ठीक है, अब variation, यह तो simple था, कोई भी दिमाग लगा ले था, अब variation, समझो, आपका EPS 10 है, और मेरा EPS है 20, 20 है मेरा EPS, अब मेरे को आप बताओ, आप क्या बोलोगी, और आपके एक लाख shares है, आप मेरे से कितने shares expect करोगी, आपका EPS 10 है, भी भी मेरा EPS 20 है, अब आप 50% expect करोगी, बोलोगे सर 50,000 shares दे दू, तो अपना मैच हो जाएगा, 50,000 shares into 20, आपका जो EPS है, उसके साथ मैच हो जाएगा, तो आपने क्या किया, आपने क्या किया, 1 इस्टू 2 करवा दिया, क्यों क्योंकि आपका EPS 10 है, मेरा EPS 20 है, मतलब EPS of target company 10, upon EPS of acquirer company 20, into number of shares of target company, आपका 1,00,000 shares था, into 1 upon 2, या 10 upon 20 करके, आपने वोला, चलो सर 50,000 shares दे दो, आपकी company का, बराबर के नहीं, in the same way, समझो, तो अब उल्टा है, आपका 10 है, और मेरे EPS 5 ही है, तो आप क्या बोलोगे, सर मेरा अलगी वर्ट है, सर मेरको आपकी तरफ से, डबल चाहिए, सर मेरको 2,00,000 shares चाहिए, अगिन आपने क्या, आपके खुद के जो shares है, multiply by, आपका 10 का EPS है, मेरा पाच कही है, तो सर आपने बोला, सर डबल दे दो, समझ में आ रहा है कि नहीं, and that is how we get the formula, बिटा, that is how we get the formula, swap ratio is equal to EPS, और MPS of target pre-merger, upon EPS, MPS of acquirer pre-merger, into shares of target company, before merger logically, तो अपने को कभी exam में, अपने भूल गया है फॉर्मिला, तो सोच नहींगा, target company, acquirer company, target company का 10 का EPS, इसका भी 10 का EPS, तो same, target company का 10, इसका 20, ओ, तो सर फिर तो बाद में, अगर 1 is to 2 का ratio बैट रहा है सर, यह बोलेगा 50% मेरे को दे दे, तो 1 is to 2 कैसे है, 10 by 20, EPS of target upon MPS of acquirer, EPS of target upon EPS of acquirer, यह MPS हुआ तो MPS के ratio में, जो वो बोलेगा वैसा, तो there can be situations, where chairs of target company में, require the same EPS, MPS after merger, as it was before merger, in above case, the swap ratio will be based on, its respective EPS, MPS, सामजी गुरू, अब आजाओ, यहाँ पर example, समझ लेते हैं, target company wants to keep, same EPS, MPS, post merger, ICI का module का question ही उटा है, so tension नहीं है, company है हमारी M company, planning to acquire N company, so M company क्या हुई, acquirer company, A, N company क्या हुई, target company, earnings after tax, number of equity shares, market value per share, if the merger goes through, by exchange of equity, and exchange ratio, is based on current market price, what is the new earning per share, of M company, पहला, दूसरा, M company wants to be sure, that the earnings available, to its shareholders, will not be diminished, by the merger, what should be the exchange ratio, indirectly, वो बोल रहा है, same EPS, रखने को, तो second part में, same EPS, रखने, first part में, वो बोल रहा है, what will be the new earning per share, for the acquirer, post merger, इसमें दोनों concept हो गया है, दोनों concept को अपलाए करके, we will get the answer, चलाओ, start करते हैं, जो फर्स्ट वाला, मेरा यहां पर, condition है, उसमें बोलाए या, पार्ट है, उसमें वो लोग ने देखो, क्या बोलाए, if the merger goes through, by exchange of equity, and exchange ratio, is based on current market price, so exchange ratio, based on current market price, मतलब, shares of target company, into, correct, market price per share, of target company, upon market price per share, of acquire, company pre-merger, so shares of target company, को pre-merger है, 4,00, 4,00, ले लिया, into, 160 upon 200, ले लिया, 3,00, 20,000 shares, आ गया, बोले तो, जास, राइट, अब मेरे पास, total number of shares, आ गया है, मेरे पास, दोनों का earnings है, pre-merger, तो यह, दोनों को मैं add कर दूँँगा, तो 80,00, and 24,00, मैं add कर दा हूँ, तो 1,00, 4,00, upon, मेरे पास, यहाँ पर already, M company का, 16,00, plus 3,20, तो 19,20,000, आ गया है, यहाँ पर, मेरे को मिल गया, 5.42, that is the new earning per share, for M company limited, and जो second वाल है, उसमें बोला है, कि मेरे को, ऐसा कुछ earning per share, अब ऐसा कुछ swap ratio, work out करना है, कि दोनों का earning same रहे, तो CDC बात है, it will be based on, earning price per share, let's check it out, so calculation of exchange ratio, which would not diminish the earning, per share of M company, after its merger, with current EPS, तो इधर है 80,00, जो मेरे पास, देखो तो sorry, मैं तो सीधा, यही लेता हो पाए है, shares of target company, 4,00, into EPS of target, before merger, and EPS of target, of acquirer, before merger, तो अब मुर्जे, EPS find करना पड़ेगा, तो EPS of target, upon EPS of acquirer, करके कर पाऊंगा मैं, चलो आजो EPS, find out कर लेते हैं, दोनों का, so इधर 80,00, इधर 24,00, इधर 4, I will get 5, and 6, बस EPS of target, 6 है, EPS of acquirer 5 है, बस यही वाला formula, यहाँ पर अपन लोग ने, apply कर दिया, and we will get, the number of shares, that should be issued, by acquirer company, to target company, such that, the EPS of target company, after merger, continues to be, same, total shares, दिया, उसको 4,80,000, अभी 20,80,000, हो गया, 1,00, 4,00, बस तो वही है, अपना EPS after merger, upon 20,80,000 shares, मुझे मिल गया, Rs. 5, which is the EPS, after merger, so total earnings, EPS, 5 ही चाहिए था, EPS, 5 ही है, M company का, which is the, which is the acquirer company, I think target company का भी वही रहेगा, yes, so total earnings, if N company available to new shares of, N company, so यह देखो, यह लोग को 4,80,000 था, into 5 रुपया मिल गया EPS, मतलब 24,00, रुपया, is what they have got, 24,00, and N company limited का, यहाँ पर अगर आप लोग note करते हो, तो earnings after tax, pre-merger was also 24,00, so N company wants to be sure, that earnings available to shareholders, will not be diminished, पहले भी 24,00, था, अभी भी 24,00, है, so after merger उनको 4,80,000 shares मिला है, बरावर है, and यहाँ पर EPS after merger है 5, 4,80,000 into 5, is 24,00, which was their EPS, pre-merger, everything same, but क्यों, क्योंकि हम लोग ने EPS के basis पे, shares swap दिया है उनको, clear everybody, अब दूसरा position, acquirer company को अगर, same EPS, MPS रखना है, post-merger, तो फिर, देखो, acquirer company has to keep the same EPS में, logically जाते हैं, logically, ठीक है, so, logically, acquirer company को, say, acquirer company का EPS है, 5, यह है, उसका, pre-merger EPS, अब बोलो, क्या बोल रहे हैं, कि भाई, post-merger भी, हमारे को, acquirer company का EPS, 5 ही चाहिए, यह हमारे को, post-merger भी, 5 ही चाहिए, तो, कितना shares, issue करे, target company को, target company को, कितना shares, issue करे, कि हमारी, यह जो इच्छा है, यह, पूरी हो जाए, which is to, keep a post-merger EPS, of 5, what should be, the number of shares, that should be issued, so basically, what they are trying to say, is, वो लोग बोल रहे है, कि भाउस हमारे को, post-merger 5 का ही रखना है, अपना EPS, correct, अच्छा, EPS of acquirer company, हम लोग कैसे, calculate करते हैं, can I say, it is nothing but, earnings after tax, of target company, पराबर, earnings after tax, of acquirer company, पराबर, प्लस अगर कोई synergy हुई, तो, correct, divide by, number of shares, किसका, of acquirer, अगर तुम लोग note करोगे, तो this balancing figure, hello, this balancing figure, is nothing, but a number of shares, that can be given to target company, such that, मेरा EPS 5 ही रहे, अब question में, ये दियावा होता है, ये दियावा होता है, ये भी दियावा होता है, कैना, इससे, अब मेरे को, इसका मेरा balancing figure, मिल जाएगा, so, can I say, earnings after tax, of target, plus acquirer, plus, अगर कोई मेरे को, synergy gains होने वाला है, बराबर, divide by, number of shares, of acquirer, plus, target, बट वो target का, तो मुझे पता नहीं है, तो उसको मैं ले लेता हूँ, यहाँ पे, X, अब उस हिसाब से, अगर ये चीज को, solve करता हूँ, कोई भी equation में, जहाँ पे खाली, एक चीज, as a balancing figure है, then in that case, can I say, वो find करना, तो बहुत easy है, exactly this is, what we are going to do here, यह देखना भी, अभी logically, इसको apply करना है, pre-merger, path of acquirer, समझ गए, pre-merger, path of target, समझ गए, plus, synergy, तो post-merger, path आ गया, यह मेरा इधर, मिला के, post-merger, path आ गया, correct sir, okay, divide by, pre-merger, EPS of acquirer, company, मैंने क्या कर दिया, इसको, मैं इधर ले आया, और इन दोनों को, मैं इधर ले जाऊंगा, बरावर के नहीं, अगर तुमको चाहिए, तो लोग, color change कर देते हैं, इसका, यह जो 5 है, इसको मैं इधर ले आता हूँ, और इन दोनों को, इधर ले आता हूँ, आप divide by 5 कर दिया मैंने, minus उसके बाद कर दूँँगा, number of shares of acquirer, इसको solve करते हैं न, अगर यह जो मैंने example दिया है, उसी को solve करता हूँ मैं, तो 5 is equal to, say 100, plus say 200, plus say 50, divide by, number of shares of acquirer, plus say number of shares to be given to target, यह balancing figure है, अब मैं क्या करूँगा, इसको इधर ले आऊँगा, और इसको इधर transfer कर दूँगा, so, 350, divide by 5, is equal to 70, इसमें से मैं देख लूँगा, कि भाई, acquirer के पास, already 30, 40 shares है, से acquirer के पास, already 40 shares है, correct, balancing 30 shares, अपन दे देंगे, target company को, pre-merger, EPS of acquirer company, which can be 5, अपने example के हिसाब से, तो आप total कितने shares, रख सकते हो, as acquirer company, अगर आपको पुराना, जितना EPS ही चाहिए, वो अब आपको मिल गया, उसमें से, already acquirer के पास, कितने है, वो minus कर दो, existing number of shares of acquirer, आपको मिल जाएगा, maximum shares to be issued, to target company, to keep the same EPS, और जैसे मुझे ये मिलता है, मैं एक swap ratio, derive कर लूँगा, number of shares issued, to target company, upon number of shares of existing, target company, तो से for example, पहले अभी देखो, अभी ये 30 मिला है, और existing, इसके पास shares थे, 100 shares, तो अभी क्या swap ratio में मिल गया है इसको, ये भई 100 के सामने, इसको 30 shares मिला है, समझ में आ गया, done, same way, अगर मेरे को same MPS रखना है, once same EPS, दूसरे वाले में देखो, once same MPS, as post merger, तो same logic, यहाँ पे काली, अपने को earnings के जगे पे, यहाँ पे अपने को EPS M चाहिए था, तो हमने Pat के ओपर focus किया, अब अपन लोग earning के ओपर focus नहीं कर रहे है, market capitalization के ओपर focus कर रहे है, तो market capitalization की बात करता हूँ, तो pre merger market cap क्या था, अपना acquirer का, pre merger market cap क्या है, target का, plus synergy, अपने को मिल जाएगा, post merger market cap, अपने को मिल जाएगा, post merger market cap, divide by, किसे divide करेंगे, pre merger MPS of, यहाँ पे अगर मैं इसको, in terms of logic बताना चाहूँ, तो देखो, market cap क्या होता है, आपको starting में यह चीज़ तो मैं बता चुका हूँ, market cap क्या होता है, it is nothing but market price per share, into number of, equity shares, यह तो अपन लोग डालने वाले हैं, market cap, मेरा market cap पहले कितना था, तो market cap of target, pre merger, plus, market cap of acquirer, again pre merger, plus, अगर कोई synergy मिलता है, तो divide by, total number of shares, of target, plus, total shares, of acquirer, यह सब मिला के, यह सब मिला के, मेरा कितना market price, per share होना, चाहिए, वो तो pre merger जितने होना चाहिए, तो यह मेर को पता है, यह मेर को पता है, यह मेर को पता है, अभी understanding, यह मेर को पता है, balancing figure, x के तरह, यह मिल जाएगा, so what again, we will do is, the same thing, इसको यहाँ पे ले लेंगे, इसको यहाँ पे लेंगे, and we will solve, pre merger market cap of acquirer, pre merger market cap of target, synergy add किया, post merger market cap मिल गया, divide by pre merger, MPS किया, अब इतना maximum shares में, दे सकता हूँ, after merger, उसमें से, already acquire है, जो है, उसको तो टच नहीं कर सकते, जो balancing figure है, उतना target को दे दो, ताकि आपका same MPS, रहे constant, आउएक सम को solve करते है, so that we are even more clearer, and यह सम है, longitude limited is in the process of acquiring latitude limited on share exchange basis, बहुत है, बहुत है बहुँ को shares चाहिए, profit after tax, number of shares, PE ratio earning per share दिया हुआ है, ignore synergy, मतब synergy नहीं है, आपको find out करना है, pre merger market value per share, होँथ easily find out कर सकते हैं, यह ना इससे earning per share into PE ratio कर लेंगे, तो 8 into 15, यह कर लिया, तो 120 MPS आ गया latitude का, and 5 into 10, 50 आ गया MPS, longitude का, और 50 आ गया MPS, latitude का, फिर बाद में उसके, maximum exchange ratio, longitude can offer, without dilution of EPS, and market value per share, मतलब कहना इससे, यह ही, तो main चीज find करने हैं, अपने को इस question में, देखो, first वाला part तो हो गया आपना, first वाला part तो हो गया, main यह अपन लोग ने, setup equation इसी के लिए किया था, कि, अपना यह concept के, maximum exchange ratio that, longitude, which is the acquirer, A और T लिखे दो भाई, acquirer can give, to the target, which is latitude, such that, EPS और MPS, दोनों का, same रहे, EPS के लिए, दोनों का, आपन लोग, pat find out कर लेंगे, which is available at, 120 and 80, मैं आपको बोलू, calculator पर ही, अगर smartly करोगे, न हो जाएगा, यह हो गया, 200, divide by, पहले का, EPS कितना है, latitude का, 8, तो, divide by 8, 200, divide by 8, तो, it comes to 25, उसमें से, already, longitude के पास, 15 shares है, तो, maximum latitude को, दे सकते है, 10 shares, maximum number of shares, to be exchanged, 10 shares, which will give a ratio, of 5 is to 8, 10 is to 16, क्योंकि, पहले, latitude के पास, 16 shares, अब उसको, मिल रहे है, 10 shares, तो, उसको, basically, 10 is to 16, के ratio पे, मिला है, shares, same to same, logic, अपन लोग continue करेंगे, for, calculation of, same MPS, as before, so, pre-merger market, capitalization, दोनों का, आपन लोग देख लेंगे, now, we can find out, विकज अपने पास, अब, market price per share, भी है, so, number of shares, into market price per share, 15 into 120, and 16 into 50, so, 1800, 800, तो total होगा है, 2600, उसमें भी, current market price of, current market price, share, of longitude, is 120, सीधी बात है, 120 है ही, मेरा already, इदर यहाँ पे, किदर यहाँ, 120 है ही, मेरा already, यहाँ पे, so, वो मेरे को maintain करना है, तो, I should totally have, 21.67, lakh shares, उसमें से, 15,00, मेरे पास है अलड़ी, I can issue, 6.67, such that, मेरा MPS, सेम रहे, इसी के साथ, complete होता है, if, acquirer company, wants to keep, same, EPS, or MPS, post, merger, एई, सामझी गुरे रहे, everybody, with the, example, also, understood, next, we come to, the, Xinergy, benefit करके, जो, अपनोंगा भी, देखी रहे, gain from merger, and, synergy, जो आपन लोग, बार-बार पढ़ रहे है, कितना, real benefit, तो, वो यहाँ पे, दिखाया है, see here, एक कहावत है, 1 plus 1, is equal to 11, तो, ऐसे ही कुछ, यहाँ पे, आप लोग देखोगे, that, value of acquies, acquirer, say 100 है, value of target है 50, तो, total हुआ 150, बट जब यह, दोनों combine हो जाते हैं, तो, it becomes 175, तो, कहना, इसे, synergy benefits, साथ में आने का, क्या benefit हुआ, 25 रुपीस से, दोनों का value बढ़ गया, दोनों का, मिला के value, 25 रुपीस से बढ़ गया, बट, यह synergy करने के लिए, यह acquisition करने के लिए, कुछ acquisition costs लगते हैं, ठीक है, it could be legal cost, and many other costs are there, वो minus करने के बाद, आपको बता चलता है, कि आपका real increase in value, कितना हुआ है, यहाँ पर देखो, total 175 था, बट उसमें से, acquisition cost है मेरा, 175 था, I mean 175 हो गया, 150 था, so 25 रुपीज मेरा बढ़ गया है, synergy की वज़े से, right, so पहले it was 150, now because of acquisition, दोनों साथ में आ गए, पहले 150, दोनों साथ में आ गए, 175, तो 25 का benefit हुआ, बट इसमें से acquisition cost 10, तो real benefit कितना हुआ है, net gain कितना हुआ है, it is rupees 15, it is rupees 15, यह एक चोटा सा gain from merger and synergy, अब आ रहे हैं अपनों अगें, next important concept के ओपर, which is total gain or loss, from the merger, देखो, अब, end of the day, merger करने का एक ही reason है, कि total value should increase, of the target company, of the acquirer company, everybody wants to increase their value, यहाँ पही अभी आपनों लोग देखेंगे कि भाई, कितना total gain हुआ है, या loss हुआ है, in terms of market capitalization, so अपने को देखना है, post merger market value of merged firm, सबसे पहले, market value क्या होता है, can I say it is market price per share, into number of equity shares, अच्छा, अब, post merger market price per share क्या है, वो देखेंगे, into, number of equity shares में, acquirer, plus, acquirer ने जो अभी target को दिया है, वो, वो दोनो अड हो जाएंगे, so यह देखो, market price per share after merger, into, number of shares after merger, now what is this number of shares after merger, it is two, number of shares of acquirer, plus, number of shares issued to the target, तो अपने को मिल गया भाई, total, post merger, market value of the merged firm, minus pre-merger value of, merged firm, market value of the merged firm, अपन calculate करी सकते है, individual level पे market cap of, acquirer plus target को add करके, and फिर भी अगर कुछ बच रहा है, that basically is the gain, or loss, from merger, that basically is the gain, or loss, from merger, अब, उसके नीचे वाले में, we will see, how individual level पे, the merger, has resulted, into a benefit, अब ये acquirer company के लिए, तो बहुत ही simple है, calculate करना, क्योंकि उसका, post merger market, capitalization, calculate करना, तो बहुत ही easy, number of shares, before merger, into, post merger MPS, and number of shares, before merger, into, pre-merger EPS, आजाएगा, यहाँ पर, pre-merger EPS, so यह मेरा gain हो, मैं आपको logically, numbers के साथ, बताता हूँ, not to worry guys, से मेरे पास, merger के पहले, example के तुरू समझेंगे, तो easy हो जाएगा, से market, acquirer की, अभी मैं बात करता हूँ, प्यूंकि अपना focus, acquirer पे है, ठीक है, so acquirer का, से pre-merger, shares, इसके पास था, 100 shares, ठीक है, okay, and, इसका market price per share, pre-merger, was rupees 7, per share, just an example, rupees 7, per share, तो can I say, market cap, pre-merger, कितना हुआ, rupees 700, yes sir, rupees 700, easily understandable, no worries, ठीक है, अब सुरू, हुआ क्या उसके बाद, post-merger, post-merger, market price, पर share हो गया, rupees 9, done, अब, number of shares, तो post-merger, acquirer का बढ़ जाएगा, क्योंकि, acquirer में, target वाले shares, भी आ जाएगे, but वो अपने को, यहाँ पे, include नहीं करना है, because अपन, individual level पे, देख रहे है, कि, किसका कितनो benefit मिला, तो यहाँ पे भी अपन, जो pre-merger shares है, अलो, यहाँ पे भी अपन, जो pre-merger shares है, वो ही लिखेंगे, तो ही अपने को, correct answer मिलेगा, and this will be, rupees 900, तो effectively, we will be able to say, अलो, effectively, we will be able to say, कि, increase in value, कितना हो गया, it is, rupees 200, increase in value, कितना हो गया, it is, rupees 200, समझ में आई बात, same way, hello, same way, जब अपन लोग, यहाँ पे आ जाते है, in the context, of the target, ठीक है, तो मैं यहाँ पे आप लोग को, target का भी बता देता हूँ, साथ साथ में, target में अच्छा एक यह चीज़ है, say target का है, target का भी pre-merger shares होगा, कुछ ना कुछ, say pre-merger shares है, उसका भी say 100 shares है, ठीक है, into market price per share है, उसका rupees, say 5 per share, उसका खुद का, target का, तो total value हो गया, rupees 500, pre-merger, इसको लेंगे आपन, market cap, pre-merger, and that is rupees 500, fair enough, understood, अब target company, अपना अस्तित्व खोके, can I say, it is now a part of acquirer company, target company has left its existence, and given it to acquirer, तो acquirer ने सामने, उसको अपना shares दिया, कितना shares दिया, let's assume to be 50%, so, यहाँ पर देखना, what we will write here, is post-merger shares, of target, in acquirer, in acquirer, and that works out to be, 100 shares, जो था, multiply by 50%, जो उसका swap ratio है, 50% जो उसका swap ratio है, and this works out to 50 shares, and market price per share, post-merger, तो acquirer और target, same ही रहेगा, so, यहाँ पर effectively, इनका market price हो रहा है, 450, right, and therefore, यहाँ पर इसका increase in value है, इसका decrease in value है, by rupees 50, by rupees 50, कैसे 500, minus 450, hello, and that is, rupees 50, समझ में आई है, आपको बात है बेटा, clear, so, that is how, market value, gain, post acquisition, is calculated, individually, for acquirer company, and for target company, acquirer company के लिए, बहुत easy है, क्योंकि उसका pre-merger number of shares, post-merger number of shares, same ही है, same ही रखना है उसको, multiply by, pre-merger market price per share, post-market price per share, multiply कर लो, दोनों में, आपको difference मिल जाएगा, easy, pre-merger market value, of target is also easy, क्योंकि target का, original number of shares, into pre-merger market price per share, उसे अपने को, target का, pre-merger market value, मिल जाएगा, market cap मिल जाएगा, no worries, but the main catch, is this calculation, यह आपको, ध्यान में रखना है, easy, but ध्यान में रखना है, क्या, एक ही चीज़ ध्यान में रखना है, इसमें भी, post-merger market price per share, तो same ही रहना है, खाली एक चीज़ ध्यान में रखना है, कि, total number of shares, post-merger of target, will be number of shares of target, into swap ratio, बस, that's it, हो गया, फिर तो आप लोगों को individual level पे भी यह चीज़ मिल गए, और आओ, आप लोगों के लिए एक सम रेडी है, इस चीज़ को cross-prove करने के लिए, let's start with this question, बाकि याँ पे, जो है, तो तो तुम लोग के पास, है ही आप लिए, number of shares issued to the target company, by the acquirer, into post-merger MPS, less, इदर आ जाएगा, pre, I think, same, same copy होगे, so, इदर आ जाएगा, pre, number of shares of target company, so, this is how, इक चोटा सा change कर दे न, number of shares of target company, into pre-merger MPS, which we logically calculated, pre-merger, number of shares, pre-merger MPS, market price, market capitalization, pre-merger, समझ में आगे बाते, everybody, समझ में आगे, सर, अवा आ जाते, calculation of, example for gain or loss, based on market capitalization, जो भी अपन लोग ने logically समझा, उसको apply कर लेते हैं, come, so, we have a question, of again ICI module, mask, mark limited and mask limited, earnings after tax, 2000, 4000, number of shares outstanding, can I say immediately, अभी आप लोगा दिवाग है न, फड़ा फड़ भागना चाहिए, can I say मिरको यहां से EPS मिल जाएगा, बहुत easily, मैं EPS calculate कर लूँगा, 2000 divided by 200, 2000 divided by 200, can I say this is going to be 10, and this is going to be 4, उसके बाद में है MPS, market price per share, so market price per share, कितना आ जाएगा, यहां पे 10 into 10, 100, 5 into 4, 20, so यह अपने पास एक, preliminary information ready होना ही चाहिए, जो अपने को question देखके ही पता चले, what is swap ratio based on current market prices, बोलो, है न, अभी कितना easy है वाला, so swap ratio, अपन लोग कैसे calculate करते हैं, यहाद है, shares of, यहाप एक हाली swap ratio ही find कर, number of shares भी, अपने को नहीं find करना है, but by default, we will calculate that, what is EPS of market limited after acquisition, what is expected market price after acquisition, assuming P ratio remains unchanged, determine market value of the merged firm, so can I say, यह अपने को इदर, determine the market value of the merged firm, यह अपन लोग calculate जो करते हैं, इदर G1, and उसके बाद में लिखा है, calculate gain or loss for shareholders of the two independent companies after acquisition, on totality basis and individuality basis, on totality basis and individuality basis, can I say, बहुत ही अच्छा सम है, और इससे अपने सारे concepts खुल जाएंगे, चलो, let's start to solve this question, चलो, अब logically फटाफट answers find करना चलो करते हैं, सबसे पहला है मेरा, what is the swap ratio, एक एक करके करते हैं सको, ठीक है, चलो, what is the swap ratio, based on market price, based on current market price, तो बोलो क्या आएगा, so can I say, देखो, यहाँ पर, shares of target company, into, market price of target company, upon, market price of acquirer company, so market price of target company कितना है, बोलो बोलो चलते हैं, can I say, it is rupees 20, market price, इसका है 100, so 20 by 100 का swap ratio बैटेगा, correct, which is 0.2, swap ratio, समझ में आ गया, swap ratio आ गया, 0.2, next, what is the EPS, of mark limited, after acquisition, अब मेरा EPS, after acquisition is, earnings after tax, दोनों को add कर दिया, so 2,400 आ गया, यह बाइद वे, swap ratio कैसे है, समझ में आ न, 2500 यह देखो, तुम लोगो, calculation भी मैंने इदर देखो, सिखा आ बाए, कैसे calculate करते है, if target company, wants to keep the same EPS, और MPS, तो, अपने को यहाँ पर क्या बोला है, based on MPS, so shares of target company, into, MPS of target, upon MPS of acquirer, वैसा, so based on MPS, कभी कभार वो wordings उस करेगा, wants to keep the same MPS, कभी कभी वो बोलेगा, based on MPS, में को तो समझ जाना है, क्या है, MPS of target, upon MPS of acquirer, into shares of target, चलो, next के ओपर आते हैं आपर लोग, so यह इधर मेरा, 20 by 100 का ratio बैठता है, तो 0.2, so, total number of shares है, 100 lakhs, into 0.2, and this, 100 lakhs, into 0.2, this will become, 20 lakhs, एक्या है, mask limited का, अब, post acquisition number of shares, 20 lakhs हो जाएगा, क्यों चाहिए, क्योंकि अभी मेरेको, 2400, divided by, 220 lakhs करना पड़ेगा, so, 2400 divided by 220, can I say, works out to 10.91, can I say, works out to 10.91, यह राजज़ बार, right, swap ratio, 0.2, यह बार, done, फिर देखो, क्या बोला है, next, logically करते जाएगे, यह फड़ापट, what is the expected market price, of mark limited, after acquisition, assuming, P ratio remains unchanged, इन जारे, वारे वा, so, देखो, मेरे पास, यहाँ पे, EPS post merger आ गया है, हलो, मेरे पास, यहाँ पे, EPS post merger आ गया, 10.91, मेरे पास, इदर, market price, if P ratio unchanged, आ गया, 4th, determine the value, of the merged firm, वाँ, अब देखो, market price, 109.1 आया है, मेरा, थोड़ा किश पीश हो गया है, बट, कर रहे हैं, अपन लोग, logical ही है, ठीक है, 109.1 मेरा, market price, पर share है, into, can I say, number of shares, अभी मेरे पास, 220 lakhs है, so can I say, 220 into, 109.1, will be the market value, of the merged firm, which is, 240.02 crores, यह देखो, 109.1, into, 220 lakh shares, समझे गड़ू, अभी इधर ही मेरे को, अगर, gain from merger, find out कर लेना है, तो वो भी मैं find out कर सकता हूँ, यह देखो न, gain or loss from merger, कैसे calculate करेंगे, market cap pre-merger, minus market cap post-merger, यह market cap post-merger, minus market cap pre-merger, market cap post-merger तो आ गया, 240.02, market cap pre-merger, यहां से बहुत इजीली मिल जाएगा, मेरेको, 2000 lakh, sorry, 200 lakhs into 100, and 100 lakhs into 20, so can I say, approximately 200 crores, आ जाएगा, 220 crores आ जाएगा, 200, plus 20, so 220, so यहां पे 220 crores, and यहां पे 240 crores, 20.02 crores, is the gains, from merger, quite, quite, quite manageable, अगर, अपना, past, अच्छी तरे से अपन करते आए है, तो post, अपना अच्छा रहेगा, right, so that was your, gains, from merger, appropriation, of gains, अब अपने को यह, find out करना है, individual level पे, and totality level पे, यह, totality level पे तो, अपनों calculate करना, सीखी गए थे, और individual level पे भी, calculate कर लेंगे, not a big deal, at all, अपना क्या बात हुआ था, कि यह, pre-merger shares of acquirer, वो unchanged रहेगा, so यह, pre-merger shares of acquirer, can I say, वो 200 lakhs था, अभी भी 200 lakhs है, MPS, अपनों लोगने, यह आपर उपर नीचे गया, वो लोगने, ठीक है, वो लोगने पहले, post-merger ले लिया, post-merger, 200 crores, उपर ही अभी अपनों ने निकाला, so यह आगया, मेरा 18.2 crores का, individual level पे, acquirer का, increase in value, in the same way, Massak Limited, 20 crores, यह तो अपने को, उपर से आगया, यहाँ पे, 109.1, into, into, target company shares, into swap ratio, or the number of equity shares, that, target company has post-merger, which is 20 lakh, and यहाँ पे, अपने पास आगया, 1.82 crores, increase in value, of Massak Limited, increase in value, of Massak Limited, got it guys, अब इसी को, individual level पे, अगर मेरे को देखना है, तो भी मैं देख सकते हो, यह मेरा, 109.1 हो गया, यह पहले 100 था, तो कैना है, 9.1, value per share, increase हो गया है, guys, दिख रहे गया, यहाँ पे, value per share, 9.1, से मेरा, increase हो गया है, and same, मुझे अगर, target company का, find करना है, तो, तो देखो, target company का, value, market value, before, acquisition कितना था, 20, 5 into 4, 20, बरहर, यहाँ पे, it was, 20, अभी कितना हो गया है, देखो, जरा ध्यान से, अब देखो, target company बोलेगा, भई, मैं तो हो गया, acquirer company के हवाले, तो मेरा भी, जो acquirer company का, market price per share है, मेरा भी, market price per share, वो ही हो जाएगा, your answer is absolutely correct, but, target company, पहले तिरे पास, 100 share था, अब यह ना, तिरे पास, खाली, 20 share बचा है, तो यहाँ पे, तेरा खाली, 20% का ही, तिरको मिल रहा है, real value, तो ऐसा मत बोला, हाँ, individual level पे है, 9.1, but, individual level पे भी, तेरको तो, उसका 20% का ही, benefit मिल रहा है ना, क्योंकि, तेरे पास, 100 share था, 20 परचा है, ओ, एफा, yes, यहाँ पे, you will always multiply, the acquirer's market price, your post acquisition market price, per share, into swap ratio, तो आपको मिल जाएगा, उसका real market value, per share, इन्टो 20%, बेटा, which is 21.82, माइनस जब आप 20 करोगे, आपको मिल जाएगा, 1.82, एण यह रहा, individual level पे, per share level पे, you will get, the 9.1, and 1.2, as your gain, after merger, या gain, from merger, जिसको, यहाँ पे मैंने, उसी के नीचे, solve करके भी बता है, बतब, जिसको एक format में डाल दिये, post merger MPS, acquirer account, pre merger MPS, उसमें तो कोई है, नहीं इतना बड़ा बात, target company का main क्या है, बाबुजी main, यह देखो, यह भी pre merger MPS का कोई बड़ाद नहीं है, बाबुजी main क्या है, इसमें, post merger MPS, into swap ratio, for target company, जो अपन लोग ने, यहाँ पे अभी समझा, post merger EPS, into swap ratio, समझ में आ गया, with this, we are done, with another phase, जहाँ पे, अपने को, यह के तुम लोग नोट कर रहे हो गया, अपने लोग, मैंने न, A, B, C, D, ऐसे करके, सब numbering दिया वाई, यह देखो, पहले अपने लोग ने start किया, swap ratio से, A, फिर एक level उपर गये, total shares, फिर एक level और उपर गये, ऐसे करके, D, E, if target company wants to keep the same, फिर F, acquirer company wants to keep the same EPS, फिर, combined level pay, gain from synergy, right, individual level pay, so G1, G2, G3 हो गया, अब, this is where, we complete the gain, G वाल पर, gain from, gain or loss, from the mergers, in totality, in, individuality, in overall basis, समझे रहो, एक totality individually, एक individually per share basis पे, और एक in, overall totality, समझे में आई बाद, समझे रहो नवस, यह systematically आपको exam तक भी follow करना है, you will get all, that you want in this chapter, right, चलो, आगे बढ़ते हैं, कहा नहीं को आगे बढ़ते हैं, and this is minimum and maximum price, that we can give, for acquirer and target, चलो, acquirer and target, ICI module का, एक question भी मैंने इदर connection के लिए लिया है, उसी से समझेंगे तो better पढ़ेगा, फिर भी एक idea ले ले ले, minimum price that the first word देखो, management would pay, to lose their controlling interest, management का मतलब समझते हो, जो promoter होते हैं ना, company के वो, तो अगर से for example, कोई acquirer company, target company को जाके, management को बोलता है, कि भाई आप आपका controlling share हमारे को दे दू, so what is the minimum price, that the management of target firm would require, बोलेगा वो कि भाई देखो, जो target company का total value है, समझो 100 crores, उसमें से से promoter का share, हमारा share है 40%, तो 40 crore तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है, plus, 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 हम लोग जब इस target company में काम कर रहे थी, तो हमारे को remuneration मिल रहा था, तो हमारे को वो remuneration भी चाहिए, तो हमारे को remuneration मिल रहा था, 10 crore तो वो 10 crore भी चाहिए, 40 crore plus 10 crore, 50 crore देते क्या हमारे को, यह हमारा minimum price बनेगा, logically समझा, done, second के ओपर आजओ, पूरा target firm, कि उतना तो चाहिए, क्या, एक तो मेरा जो value आ रहा है वो, value of target, जितना, मेरा market value है, उतना मेरको दे दो, plus loss due to acquisition, अगर acquisition की वज़े से, कोई loss हो रहा है मेरको, ठीक है, से for example acquisition की वज़े से, मुझे कोई plantain machinery urgent में sell करना पड़ा, और anything, then in that case, वो loss भी आप मेरको बैर करवा के दो, I am ready to sell myself, थर्ड है maximum price that, acquiring firm can pay to target company, acquiring firm भी तो कुछ शोच समझ के पैसा देगा न, ऐसे नहीं कुछ भी तुम मांगो के दे दूँगा मैं, तो पहला, value of target company, market value of target, चलो हका बनता है, plus synergy के through, तो जो benefit मिला वो, plus saving of overpaying, अगर अपने को, इस acquisition की वज़े से कुछ saving भी हो रहा है, तो that also will be added, यह maximum amount है, इससे जादा तो देना ही नहीं है, हाँ, इससे कम दे सकते हैं, तो यह अपने लिए kind of cap हो गया, कि भाई, इससे जादा तो देना ही नहीं है, और यह मेरे लिए एक floor के जैसे है, कि यार इतना तो minimum चाहिए ही चाहिए, इतना तो minimum चाहिए ही चाहिए, minimum price, एक example के थूँ समस्ते, will be much easier, example for minimum and maximum price for acquirer and target, the equity shares of XYZ Limited are currently being traded at Rs.24 per share in the market, XYZ has total 10 lakh equity shares outstanding and promoter's equity is 40%, PQR acquishes to acquire XYZ because of likely synergies, estimated present value of these synergies is 80 lakh, synergy का value आगया है, promoter का share आगया है, market में 24 में बिकर आई यह share और 10 lakh total equity shares है, PQR feels that management of XYZ has been overpaid, with better motivation, lower salaries and perks, top management will lead to savings of 4 lakh, top management with their families, leads, our promoters of XYZ, present value of these savings would be Rs.30 lakh, in the value after acquisition. next page, following additional information is available for PQR Limited, earning per share दिया है, 4 का, PQR basic, okay, market price per share 40, total number of shares outstanding 15 lakh, what is the maximum price per equity share, which PQR can offer to XYZ, PQR can I say is the acquirer, XYZ can I say is the target, अगर maximum उसको pay करना है, तो क्या pay करेगा, value, कितना value, तुमारा company का, value का है, target company तुमारा, so can I say it is 24 per share, into 10 lakhs, which is 2 crore 40 lakhs, correct, तो एक ये चीज़ तो एक दम clear होगी, कि इसका जितना value है, उतना आपन दे सकते, maximum, plus उसकी वज़े से, जो कुछ मेरे को synergy benefit हो रहा है, तो 80 lakh rupees का synergy benefit हो रहा है, उतना भी दे सकते हैं, दे सकते हैं, सर कोई problem नहीं है, plus there is a savings of overpayment, अब यहाँ पर इन्हों ने लिया है 30 lakh, मेरे इसाब से logical ही आना चीए 4 lakh, but it's okay, भी जो आई से लिया है वो लेना पड़ेगा, so top management with their families, promoters of XYZ, present value of these savings would be 30 lakhs, in value to acquisition, उनका ये मानना है कि भई अभी, हम लोग ने acquire कर लिया, अगर तो फिर बाद में हमारे को, वो management की जरूत नहीं पड़ेगी, तो 30 lakh रूपीज हमारा बच जाएगा, so इसके लिए उन्होंने वो भी add कर दिया है, and that gives us 33 crore 50 lakhs, and दूसरे साइड पे है मेरा, what is the minimum price per equity share, at which management of XYZ Ltd will be willing, to offer their controlling interest, so minimum price कितना, XYZ Ltd बोलेगा किया, उतरा तो मेरे को चाहिए ही, floor, कितना उसको minimum चाहिए ही चाहिए, तो सबसे पहले, कौन वो भी promoter याँ रटना, management, at which management, management बोलेगा भाई देखो, total 24 into 10 lakh, यह तो total उसका company का value है, उसमें से हमारा कितना share है, 96 lakh, is the value of XYZ Limited, 96 lakh, is the value of XYZ Limited, of the management, बरावर उतना वो लोगो दे देंगे, plus, कि नहीं से जो उनको remuneration मिल रहा था, अब नहीं मिलेगा, उनको भी देना पड़ेगा, तो present value of remuneration is 30 lakh, total इनको 1.26 lakh दे दो, यह लोग खुश है, कौन management of XYZ, and that is what it matches with our formula as well, so minimum maximum कितना है, यह अब आप देख, समझ में आ गया, value of target into promoter shares, plus present value of loss of remuneration, और अगर target value, जा सुरी, acquirer company की मैं अगर बात करता हूँ, वो लोग को क्या expectation है, उनको चाहिए कि या market value of target, जितना हम लोग दे देंगे, synergy भी देंगे, तो यह सब मिला के यहाँ पे, मेरा minimum, maximum price, दोनों का workout हो जाता है, so I hope यह भी चीज अपने को clear हो गई होगी, with this we move on to the next concept, true cost of merger, अब इसको इनों ने नाम दिया, true cost of merger, अगर तुम मुझे पूछो, तो मैं इसको नाम दूँँगा, true value of merger, के merger के बाद, क्या value बें increase हुआ है, especially in case of target company, तो अपने को यहाँ पे, सबसे पहले पता होना चीए, value of target before merger, तो ही compare कर पाऊंगा, क्या value of target after merger, अब आप मिले को बताओ, value of target after merger क्या हो, logically सोच के बताओ, value of target before merger, तो पता है अपने को, market price per share, into number of equity shares, तो value of target before merger, that's not a big deal, but what will be the value of target, after merger, can I say, जो अपना, total value है, after acquisition, into the share of, the target company, in the acquiring company, ब्राबर है, तो उसे अपने को बता चलेगा, हाँ यह value, real value है, उसका, after merger, target company का, सो बस उसी से related question है, आज ओ देखते हैं, तो true cost of merger, true value of merger, is value of target after merger, value of target after merger कैसे आएगा, total market value of, acquirer company, after merger, into share holding percentage of company, in acquirer company, यह कैसे calculate होगा, total market value of, acquirer after merger, it is a total of these three things, market cap of A before, market cap of T before, plus synergy, जी, correct, उसमें, into अपना share, तो अपने को पता चल गया, value of target, after merger, एक example है, आओ देखे, Elrond Limited, plans to acquire, doom Limited, ICI का question number two, दोनों का information दिया है, Elrond का भी, doom का भी, market price दिया है, total number of shares दिया है, तो can I say, doom Limited का value at 250 lakhs, value of target before merger, done, अब, merger expected to generate gains, having a present value of 200 lakhs, तो अभी सुनो, total value यहाँ पे, 50 into 20, कितना होता है, 20 into 50, can I say, 1000 plus 250 plus 200, तो can I say, 1450 lakhs, can I say, 1540 lakhs हो जाता है, यहाँ पे मेरा, the answer is yes, so total मेरा, 1450 lakhs का value हो जाता है, Elrond Limited का, Elrond Limited का, so अगर 1450 lakhs का value है, और उसमे, Elrond Limited का share कितना है, so वो exchange ratio उन्होंने बोला है, it is 0.5, मतलब, 10 lakhs के सामने, उसको मिलने वाला है, 5 lakhs shares, अब, total, 20 lakhs plus 5, 25 lakhs के सामने, कैना इसे, Elrond Limited का share तो 20% है, तो 1450 lakhs, जो total acquirer company का value है, उसमें Elrond Limited का 20% का share, जबकि पहले, जबकि पहले, जबकि पहले, जबकि पहले, जबकि पहले 250, जबकि पहले की वज़े से, 40 lakhs का, एक benefit, का इंड आफ तिंग हो गया है, जबकि आइसे, मैं बोला ना आपको, value of merger, अब इसको, लोजिकली वापस से, नहीं की कोशिश करें तो, value of target company, pre-merger, market price into number of equity shares, पता ही है अपने को, अब value of share, post-merger अभी अपने को देखने का है, target company, post-merger, Eldron Limited की, अगर मैं बात करता हूँ, तो उसका 1000 lakhs तो था ही अलरेड़ी, 250 lakhs अभी doom limited का आ गया, 200 lakhs वोलो का, 200 lakhs वोलो का synergy गया गया, so total 1450 lakhs, Eldron Limited का value बन जाता है, उसमें से, उसमें से, doom limited का shareholding, आज की तारिक में इस 20%, कैसे 5 divided by 20 plus 5, 25, which is 20%, 1450 into 20%, 29 lakhs, 290 lakhs, done with this, चोटा सा concept था है, true cost of merger, कभी question पूछ ले आपको, so you just have to do this calculation, and it will be through, चालेंगे, आगले, पार्ट के ओपर, and this is a case of cash takeover, अब मेरा first sentence याद रखो, जब आप लोगो मैं पढ़ा रहा था ये, मैंने आपको क्या बलाता, जब आप किसी company को acquire करोगे, तो आप दो option दोगे, या तो shares ले ले मेरी company का, या मैं तिरको cash दे देता हूँ, अगर मैं तिरको cash दे दूँगा, तो तिरको मेरी company का कोई shares नहीं दूँगा, क्या चाहिए तिरको, तो कुछ options है, जहापे equity shares वो लोग ने choose कि, और अपन लोग ने A to G, जितना भी concept सी का, वो सारा equity shares दाला था, अब यहाँ पे concept है कि, अगर मैं उसको cash देता हूँ, तो क्या, तो अगर मैं उसको पूरा का पूरा cash देता हूँ, तो मेरा number of shares, जो acquirer है, उसका number of shares तो ज़रा भी dilute नहीं होगा, तो इधर देको divide by number of shares of acquirer ही रहना है, अब मैंने तेरे को acquire कर लिया है, cash देके, तो तेरा पूरा earning मेरा, तो earnings after tax, जो भी है, वो पूरा का पूरा target गमनी का मेरा, plus मेरा खुद का जो earnings था, वो तो मेरा खुद का earnings है ही है, plus अगर कुछ synergy gain मिला, वो तो है ही है, minus, अब अगर मैंने तेरे को cash दिया है, तो यह cash अगर मैं कहीं और invest करता, तो मुझे benefit मिलता, तो यह opportunity cost हो गया, यह हो सकता है, मैं तेरे को take over करने के लिए cash दे रहा हूँ, उसके लिए मैं कुछ amount borrow कर लूँ, वो borrow करने का जो interest है, वो मेरे earnings में से minus कर दूँगा, so either case, in either case, amount borrowed into interest, या cash paid into opportunity cost of interest, दोनो minus हो जाएगा, बस एक फाइदा यहाँ पर यह है, यहाँ पर यह जो amount borrowed है, यह real amount borrowed है, तो interest rate के ओपर tax benefit मिल जाएगा, जबकि यह खाली एक मेरा notional, मैंने interest चार्ज किया है, यहाँ पर, काफी simple है यह तो, कि अगर मैंने cash में take over किया, तो earnings, जो मेरा पहले था, वो तो रहे गई, तेरा earnings भी अब मेरा, synergy gain भी अब मेरा, बट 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 तेरे को cash में take over करने के लिए, मेरा कुछ opportunity cost है, तो मैं वो minus करू, या फिर, या फिर, या फिर, मैंने कुछ loan borrow किया रहेगा, उसका, जो मैं interest भी कर रहा हूँ, वो minus करू, दोनों case में मेरे को, earnings per share, of the combined company, in case of cash take over, easily, easily calculated, समझ में आ गया, या तो borrowed capital से, या, या cash, देखे, cash दिया मेरे पास है तो, उसका opportunity cost ले लो, question देगा, borrowed capital से तो interest, but one minus दी, interest पे tax benefit मिलेगा, पाकी जो earnings है, वो तो अपन लो calculate कर, ते ही आ रहे, वो तो ही रहेगा, समझे, वैसा, फिर बादना आ जाते, concept of promoters holding, and free float, market capital, अब सुनो, reliance का जो shares, market में आप लोग को दिखता है, कि बाई जा, चलो, reliance का मैं shares खरीद लेता हूँ, मैं reliance का shares बेच लेता हूँ, they are called as free floating shares, market में available है, कोई भी shareholder उसको purchase कर सकता है, कोई भी उसको sell कर सकता है, बिन दास, एकदा मस्त, बट सामने दूसरा होता है, promoter shareholding, तो कुछ shares है, जो मुकेश अमबानी के पास है, आकाश अमबानी के पास है, वो किसी के पास नहीं है, वो उनी के पास है, और वो कोई आप ऐसे जाके buy sell नहीं कर सकते, they are called as promoter share, तो market में, जब आप share market में trading करते हो, और वो shares अगर आप purchase कर सकते हो, sell कर सकते हो, they are all free floating shares, बट अगर कोई promoter का खुद का share है, they are called as promoter shares, मुझे बताओ, total number of shares कितने हुए, reliance के, can I say free float shares, plus promoter shares, मिला के बन गए, total number of shares of reliance, समझ में आया, बस यही है, concept of promoters holding and free float market capital, right, so total number of shares held by promoters, इसको बोलते हैं अपन promoters holding, total number of shares held by outside shareholders, आप और मैं, यह सब मिला के बनते हैं मेरे, total number of shares, यह सब मिला के बनते हैं मेरे, total number of shares, अब अगर मेरे को percentage wise find out करना है, तो मैं देखूंगा, number of shares of promoters, divide by total number of shares, और मेरे को अगर यहां पर यह लेखना है, minority का कितना है, outsiders का कितना है, तो outsiders का shares, upon total number of shares, तो मुझे मिल जाएगा, percentage of promoters shares, या percentage of outsiders shares, अभी clear everybody, so अब मेरे को अगर find out करना है, कि बाई total promoters का holding कितना था, कितना है, merged company में, after merger, तो it's a pretty simple logic, shares of promoters of acquirer company, पहले से जो है वो, plus shares of promoters now, given target company में, जो acquirer company में, अपना shares promoters को दिया है, है वो, so shares issued to promoters of target company, अपन total number of shares, अपन total number of shares, अपन total number of shares of acquirer company, plus total number of shares issued to target company, so shares of promoters of acquirer company, CDC बात है वो तो है, तो जो भी acquirer company है, तो जो भी acquirer company है, उन acquirer company के, promoters के shares, वो तो आ नहीं है, plus target company के promoters को, जो shares issue किया है, acquisition पे वो, divide by total number of shares, तो अपने को promoters holding, after merger मिल जाएगा, free float market cap के बारे में, आपको बता ही चुका हूँ, shares which are freely available, or tradable in the market, sensex and nifty is based on, free float market capital, तो अगर आपको जो market cap दिखते हैं, reliance का और सबका, वो free float market के basis पे है, market capitalization for outside, shareholders is market price into number of shares, जो market में available as shares, और यह percentage of holding in new company, find out करना है, तो अपन देखेंगे बाई, total shares, जे देखो इदर question में, मैंने include कर लिया, so number of shares, A का है 2 lakh, B का है 50,000, exchange ratio है 0.5, and B को, तो 50,000 into 0.5, 25,000 shares B को मिल जाएंगे, A के already 2 lakh shares है, which is 2 lakh 25,000 shares in all, correct, so अभी 2 lakh 25,000 shares है, उसमें से, A का है 2 lakh, और B का है 25,000, अपने को मिल गया, individually अगर मुझे find out करना है, percentage of shareholding, in A and B limited, यह तो एक general सा चीज है, में आप लोग को समझना क्या था, यह free float market cap, and your promoters holding, easy busy, very very, done, अब आ जाते हैं, next concept के उपन, this is a unique concept, जिसको बोला है, merger of a bank के case में, क्या होगा, अब यह कहना typical question है, उनका merger of a bank का, उसमें यह दो चीज उनको calculate करके चाहिए, तो वो मैंने यहाँ पे specifically उसका formula ले लिया है, C.A.R. Capital Adequacy Ratio, तुम लोग ने यह economics में पढ़ा होगा, statutory liquidity ratio होगता है, SLR, CRR होता है, cash reserve ratio, वैसे ही capital adequacy ratio होता है, banks के case में, जहाँ पे banks बोलता है, कि यार, तुमारा risky assets, के सामने, तुमारा total capital कितना है, वही देखो, bank को ध्यान में रखना पड़ता है, कि यार, बहुत जादा risky assets ना हो, तो ऐसा ना हो कि, मेरा capital एक लाख, और मेरा इदर risky assets है, more than 60,000, क्योंकि that is a big number then, तो इसके लिए, capital adequacy ratio calculate करना होता है, जिसका formula है, total capital upon risky weighted assets, total capital में, क्या चीज़ include हो जाती है, मेरा equity share capital, reserve surplus, and minus preliminary expenses, तो जो अपना typical share capital होता है, वो मेरा यहाँ पे आ जाता है, तो capital adequacy ratio, वो लोग आपको calculate करने को बोलेंगे, you have to calculate it, and present them, दूसरा चीज़ वो लो calculate करने को बोलेंगे, gross NPA ratio, अभी जो question institute ने दिया है, उसमें उन्होंने क्या किया है, पता है क्या, उन्होंने बोला है, कि आप gross NPA find करो, कैसे find करोगे, तो उन्होंने gross NPA ratio दिया, और gross advances दिया, आप बोलेंगे, सब यह NPA क्या होता है, NPA का मतलब होता है, non-performing asset, तो आपने total जितना advances दिया है, या जिसको आपन लोग एक सरल भार्षा में, simple language में, we can say loans दिया है, उस loans में से, कुछ percentage है, जो आपको repay नहीं कर पाएगा, बराबर है, कुछ percentage है, जो आपको repay नहीं कर पाएगा, bad debt, जिसको आप लोग बोलते हैं, अपनी simple language में, वो लोग NPA बोलते हैं, banking की language में, so say 15% ऐसा है, जो आपको pay नहीं कर पाएगा, तो उन्हों ने क्या किया है, gross NPA का ratio दिया है 15%, gross advances दिया है 1 lakh, तो 1 lakh into 15%, gross NPA कितना आता है, it is working out to 15,000, it is working out to 15,000, समझ में आ गया क्या, तो उसको, that is where gross NPA ratio can be, यह अपने question में, gross NPA find करने के लिए, हमने लिया, हो सकते हैं, वो आपको gross NPA ratio, find करने को बोले, so it is simple language में, total में ने जितना loan दिया है, 1 lakh रुपीस का, उसमें से कितना, gross NPA का chances है, 15% will give me the amount of gross NPA, which is 15,000, so 1 lakh into 15%, 15,000, अब तीनों में से जो भी, आपका balancing figure, calculate करने को बोलेगा, institute, वो आपको calculate करने को, आना चाहिए, तो banks वाला जो typical merger वाला अगर, कोई question आता है, so now you should know, कि आपको ये दो formula उसके लिए आना चाहिए, पहला है capital adequacy ratio, which is total capital upon risky weighted assets, hello, right, दूसरा है gross NPA ratio, which is gross NPA upon gross advances, तो ये आपको मिल जाएगा, आपका यहाँ पे, gross NPA ratio, अच्छा everybody, yes sir, so इससे मिल जाता है मेरा, बन जाता है मेरा, merger of a bank का questions, next concept के ओपर चलते हैं, ये भी काफी easy है, which is your link to CA intermediate, purchase consideration, अपन लोग calculation करते थे, मालब है purchase consideration, अपन लोग calculate करते थे, so purchase consideration का मतलब क्या होता है, purchase consideration का मतलब होता है, कि अगर मैं कोई company को purchase कर रहा हूँ, उस purchase करने के लिए, मैं उसको जो consideration दे रहा हूँ, that is called as purchase consideration, right, net payment made by the acquiring company, to the target company, done sir, समझ मैं आ गया, अब इसका ये PC का calculation, अपने chapter के लिए, कहां पर ये कैसे होगा, तो देखो, मैं उसको कितना purchase consideration दे रहा हूँ, मैं क्यों कर रहा हूँ, ये calculation वो आपको logically बता दा, मेरे को यहाँ पे question में बताना है, कि क्या मैं इस company को जो पैसा दे रहा हूँ, वो worth है कि नहीं, तो मैं पहले calculate करूँगा, purchase consideration PC, बराबर है, say for example, मेरा purchase consideration आया 100 rupees, ठीक है sir, calculate करके रख दिया side, दूसरा, अब मैं चेक करूँगा, कि इस company से मुझे, क्या benefit होने वाला है future में, तो मैंने वो calculate कि और देखा, कि मेरे को होने वाला है 108 rupees का benefit, तो 100 rupees मैं as a purchase consideration दे रहा हूँ, 108 rupees का मेरे को future में benefit होने वाला है, किना इसे net 8 का benefit, चल बस, मेरे को लग रहा है कि यार, ये मेरे को take over कर लेना चाहिए, acquire कर लेना चाहिए, बट अगर उल्टा हुआ तो, मैंने purchase consideration दिया 100 का, बट मेरे को future benefits, future benefits of cash flows from this target company, is only 98 rupees, तो कैना इसे 2 रुपे का मेरे को loss हो जाएगा, I will not go ahead with the merger and acquisition, समझ में आ गई आप लोगों को बाते गाईज, बस ये ही अपने को reason के लिए purchase consideration आना चाहिए, कितना पैसा target को अपने को देना है, और सामने कितना उससे अपने को benefit मिलने वाला है, if this benefit is higher than the cost, then in that case, accept the acquisition, if this is lower, then reject the acquisition, आज आजाओ, अब समझने की कोशिश करते है, PC, calculation of PC, which is also called as purchase consideration, which is also called as purchase consideration, समझ में आगे है, ठीक है, चला, अब पहला, market value of equity, अभी आपर्चेस consideration कैसे calculate हो, तो simple है, मैंने उसको कितने shares दे रहा हूँ, मैं उसको जो shares दे रहा हूँ, उसका market value क्या है, तो market value of equity shares issued by A limited to T limited, तो मैं तेरको क्या-क्या पैसे दे रहा हूँ, in terms of equity shares, और in any other terms, तो एक तो मैंने तेरको equity shares दे दिये, 10 लाग रुपे के है, तो 10 लाग का मैंने तेरको purchase consideration दे दिया, प्लस, प्लस तेरको मैं debentures या प्रेफरेंशेस भी issue कर रहा हूँ, पाच लाग के, तो और पाच लाग तेरको PC के terms में आड़ हो गया, 15 लाग रुपे हो गया, प्लस, तेरा वो 2 लाग रुपे का liability था, वो तू इतने टाइम से नहीं दिया, वो भी मैंने settle किया है, तो मेरे जर्व से तो वो liability देने के लिए भी पैसा गया, हाँ सर, तो वो भी 2 लाग रुपे आ गया, हाँ, तो 17 लाग रुपे होआ, बट, तेरे balance sheet में, 4 लाग रुपे का cash पड़ा है, वो मैंने अपने पास रख लिया, तो in short 13 लाग रुपी हुआ नेट, प्लस, 5 लाग रुपे का तेरा इना dators है, उसके पास से पैसा लेना है, वो मैं उसको बला data को सीधा मेरे को दे दे भाई, तो वो सीधा मेरे पास आ गया, तो 13 लाग में से 5 लाग माइनस 8 लाग, तो नेट 8 लाग रुपे का मैंने purchase consideration तेरे को दिया, सामने मुझे क्या मिला, हां सामने मुझे क्या मिला, present value of future cash flows, जो मुझे target company से मिलने वाला है, इसे which is equal to 9 लाग, तो कैना इसे 1 लाग रुपी का मुझे benefit हो रहा है, तो I will accept the decision, otherwise I will reject the decision, समझे ना logic, कहां से क्या connect हो रहा है, बस, simple सा है, easy है, कोई problem नहीं है, लप्पू सा concept है, और लप्पू सा question है, you can easily manage it, got it everybody, so again, purchase consideration, क्यो calculate करना है, यह देखने के लिए कि अगर मैं purchase करता हूँ, इस company को, तो purchase करने के बाद, मुझे जो benefit मिलने वाला है, that benefit should be higher than the purchase consideration, purchase consideration कैसे calculate करेगा, market value of shares given, plus debentures of references given, plus any liabilities settled, less अगर मैं को कोई cash मिला हो तो, less अगर मेरे पास में debenture आ गया हो तो, खतब, purchase consideration calculate हो गया, compare it with present value of cash inflow, recurring cash flows from target company, company business in future यह given होगा, present value of demurzer or sales of target company in future, कुछ भी benefit मेरे को target company से मिल रहा है न, वो add कर लो, less cash flows जो purchase consideration मेरा, यहाँ पे calculate होआ है, मुझे पता चल जाएगा, gain है या loss है, अगर gain है, accept, अगर loss है, reject, अब चलते हैं, next concept के ओपर अब एक question है, question 27 बोलो या 28 बोलो जो अभी मैंने आके discuss भी किया है, तो वो तुम लोगे साथ अभी मैं discuss कर रहा हूँ, यह concept of MPST, now what exactly is this question, यह divide करता है, decompose करता है, break करता है, EPS को, बट सर, ऐसा क्या जरूद पड़ी है, क्यों आप यह कर रहे हो, because मेरा जो अगला प्राश्न है, वो मेरे को यह बोलता है, decompose the share price of the companies, into EPS and PE components, वो ही नहीं, उसके बाद वो बोलता है, segregate EPS figures into ROE, and book value, or intrinsic value per share components, अब वो अगर अपने को यह करने को बोल रहा है, अपन कर लेंगे, बट उसके लिए पहले अपने को तो बता हो, तो अगर मेरे को किसी भी company के share price को, decompose करना है, तो मुझे बता है, उस company का share price किया market price पर share, उसको अगर मेरे को decompose करना, it is divided into two parts, EPS and PE ratio, hello, it is divided into two parts, क्या बोलो बोलो चलचल, EPS and PE ratio, फिर इस EPS को further subdivide कर रहा है, क्या, return on equity and book value per share में, बस यहाँ पे वही चीज़े लिगी है, यहाँ पे वही चीज़े लिगी है, MPS is EPS into PE ratio, समझ में आता है, PE ratio MPS upon EPS, समझ में आता है, what is EPS, earnings available for equity shareholders upon number of equity shares, earnings after tax, it is basically Paish, profit, Paish, what is Paish, profit available for equity shareholders, divide by number of equity shares करेंगे, तो मुझे मिल जाएगा, earning per share, इस EPS को divide करेंगे, दो पार्ट में, BVPS, book value per share, and return on equities, this is very nice, देखो, so question भी यही बोल रहा है, decompose the share price into EPS and PE ratio, वो अपर लोग ने उपर कर दिया, फिर, and further divide the EPS into, BVPS and ROE, by the way, आपको बता दू, ROE into BVPS is equal to earning per share, security valuation में मैंने इसका guidance, तुम लोग को दियावा है, so now, what is ROE return on equity, बाई, कितना return मिला है, हमारे को हमारे पैसे लगा के, so earnings after tax, upon equity shareholders funds, and दूसरा, book value per share कितना है, it is, equity shareholders funds upon total number of equity shares, if effectively तुम लोग देखोगे, तो EPS ही बन जाएगा, मतलब बेसी कली कहने का मतलब है, जब मैं इसको multiply करता हूँ, तो यह दोनों cut हो जाता है, earnings after tax upon total number of equity shares, which is EPS, EPS का ही तो यह subdivision है बिट्टा, बोल रहा हूँ, so BBPS, equity shareholders fund upon total number of equity shares, ROE, earnings after tax upon equity shareholders funds, equity shareholders funds मतलब अपना typical, जो capital होता है वो, equity share capital plus reserves and surplus, टीक है, so दो तरीके से बिट्टा है, या तो आप ऐसे calculate करो, equity share capital plus reserves and surplus, या फिर इधर से, total assets plus current assets, minus external liabilities, वैसे कर के भी calculate कर सकते हो, we will give you one and the same figure, are you clear everybody, so यह होता है मेरा BBPS, book value per share, equity shareholders funds, divided by number of equity shares, दूसरा, earnings after tax upon, वो तो ROE है, तो simply, earnings after tax upon, equity shareholders funds, फिर एकाली general idea दिया, retention ratio क्या होता है, 1 minus dividend payout ratio, इसको है आप D बोलता है, again, valuation of security वाला chapter देखो, तो एको बता है उसमेने, retention ratio को B बोलता है, तो यह मेरा B हो गया, और यह ROE मेरा R हो गया, वालों में R into B था, growth rate G is equal to R into B, याद करो, तो R is ROE, वो यहां से मिल गया, earnings after tax upon, equity shareholders fund, retention ratio, मतलब EPS में से, कितना dividend में दे दिया, और कितना अपने पास बचा के रखा, is retention ratio, 10 रुपे का EPS आया, उसमें से 2 रुपेया पर share मेंने दे दिया, dividend 80%, 80% is my with me, retained earnings is my retained retention ratio, अब होता है, calculation of justifiable, equity share exchange ratio, इसमें दो तरीके हैं, एक है intrinsic value based, यह usually given होगा, और दूसरा है market price based, I think यह नीचे यह copy होगा, intrinsic value based and market price based, intrinsic value based given होगा, market price based, market price of target upon market price of acquirer, चलो, इसका एक sum करते हैं, तो यह वाला last वाला part भी clear हो जाएगा, बाकी जो अपर लोगने subdivision किया है, वो तो ही, अब देखो, R&S are companies that operate in the same industry, दोनों का financial statement दिया हो है, जिसमें shareholders funds है, equity capital है, retained earning है, तो कैना इसे, यह मेरे book value per share के लिए, यह चीज़े use हो जाएगी, अलो, book value per share के लिए, मेरी यह वाली चीज़े हो जाएगी used, correct, so this is my shareholders funds, और फिर दूसरा है, मेरा non current liabilities, which is my debt, current liabilities, current assets, non current assets and current assets, और फिर बाद में आ जाता है मेरा, तो यह मेरा scene है, यह मेरा उपर equity का scene है, यह मेरा इधर liabilities का scene है, तो टीक है, कोई problem नहीं है, यह तो मस्त में एकदम liabilities का scene है, यह मेरा assets का scene है, just a general income, बाकि वो लोग ने एक income statement दीए, sales, cogs, मिल गा, gross profit, less operating expenses, interest minus किया, मिल गया मिल गया मिल को earnings, before tax, taxes minus किया, मिल गया मिल को earnings, after tax, और कुछ additional info दियाव है, relating to number of equity shares, dividend payment ratio, market price per share, assume that both companies are in the process of negotiating a merger, through exchange of equity shares, so number of equity shares, किसका, R का, S का, dividend payout ratio, R का, S का, market price per share, R का, S का, R कौन है मेरा acquirer, R कौन है मेरा acquiring company, S कौन है मेरा target company, का लिख है सर, इसा का लिख है, पता चली जाएगा, ये दिखो न, you are required to develop a range, that can be offered by R Limited, to the shareholders of S Limited, बरावर के नहीं, बास, तो एक acquirer, एक target, एक acquirer का number of shares, dividend payout ratio, market price per share, Decompose share price into EPS and PE ratio, and segregate the EPS figures, into return on equity, and book value, चलो, स्टार्ट करते हैं, इसको calculate करना, I think ये, कुछ गलता गया है, हाँ, चलो, अब, स्टार्ट करते हैं, अपन लोग, सबसे पहले क्या बोला है, EPS और PE ratio, find करो, सुनो, क्या मेरे पास, यहाँ पर EPS find करना, मुश्किल है, मेरे लिए, सरा भी नहीं, क्यूंकि, मेरे पास, यहाँ पर earnings after tax है, divide by, मेरे पास, यहाँ पर number of equity shares है, can I say, 2,00, 20,00, divided by 10, so can I say, यहाँ पर मेरे पास, 2,00, number of shares है, so, 5,33,000, divide by, 2,00, and this is 2,665, सही है, सही है सर, and दूसरा, दूसरा, दूसरा क्या है मेरा, 249,600, divide by, number of shares किता है, 1,60,000, so, divide by 1,60,000, so, 1,56, देखो जरा, क्या, इनका भी यही आ रहा है क्या, and answer is, yes, सर, इनका भी, यही आ रहा है, फिर उसने बोला है, P ratio fight करो, अब सुनो, मेरे पास, earning per price, earning per share आ गया है, मेरे पास, मेरे पास market price per share दिया हुआ है, वही तो, market price per share दिया हुआ है, 50 and 20, so, मेरे पास अगर, EPS है, मेरे पास अगर, market price per share है, कहना इस है, मुझे P ratio मिल जाएगा, easy, easy, 11, so, MPS upon this, so, MPS upon this, MPS upon this, so, 50 upon 2.665, 50 upon 2.665, करो तो, 50 divided, 50 divided by 2.665, can I say, it is, 18.76, and दूसरा, 12.82, बराबर है, देख ले न, अपलों में, थोड़ अचा, दूपर नीचे होगा, इसका ध्या में, so, 18.76, and 12.82, so, मेरा, first part हो गया, क्या, decompose into EPS, and P components, done, also, segregate, EPS figures, into ROE, and book value, क्या मुझे, ROE, calculate करना आता है, 101%, में को calculate करना आता है, earnings after tax, upon equity shareholders fund, sir, इदर मेरे पास, earnings after tax है, कितना है बता ना, तो earnings after tax है, 5,33,000, very good, 5,33,000, sir, divide by, shareholders funds, sir, shareholders funds है, 24,000, divided by 24,000, into 100, sir, 22.21, 22.21, समझ में आ गई बाते, clear, so, ये मेरा, आ गया, ROE, हाँ, मेरे को कोई भी बोला, कि, BBPSB, find out करके, दो BBPS, find out करने को आता है, आता है न, equity, shareholders funds, divided by, total number of equity shares, so, ये देखो, equity, shareholders funds, 24,000, divide by, number of equity shares, 2,00, 24,000, divide by, number of shares, 2,00, and, यहाँ पर, अपने को, मिल जाएगा, 24,00, 24,00, divide by, 2,00, and, we will get, 12, and, we will get, growth find करना है, second part में, देखो, जरा भाई, revision session है, बड़ाबट, estimate future EPS, growth rates for both the companies, G is equal to B into R, बड़ाबर है, B इदर मैंने, already calculate कर लिया है, बड़ाबर है, R मैंने, इदर already calculate कर लिया, यह है मेरा R, बड़ाबर है, BBPS, equity, shareholders funds, sorry, shareholders funds, divide by number of equity shares, 24 lakh divided by, 2 lakh, देखो, जरा question को आभाई, तुम लोगे module का ही question है, इसमें नहीं है, तो तुम लोगे module में, तो ही है जिस, अलो, का पर module का question number 28 है, बता दू मैं, सम्झे, so, done है, हो क्या, अब R मिल गया है मेरे, अब मिरको कहा चीए बी क्या होता है रिटेंशन रेश्यो अब देखो यहां पर लोग ने डिविडेंट पे आउट रेश्यो दे धिया 20% तो बचा क्या रिटेंशन रेश्यो एड 80% तो यहां पर 22.21% इन्टु बी विच इस 0.8 22.21 इन्टु 0.8 एन मुझे मिल गया 17.77% आरका एन 10.92% एसका है समझे गडू क्लियर है एवरिबड़ी बड़ी अभी क्लियर्स दन है फिर तू और क्या चाहिए लग में ठीक है है और इंटु बी मेरा यहां पर आ गया है अब जस्टीफाइबल एक्सचेंज शेर एक्सजेश रेश्यो इसमें एकड़क टिपिकल एक होता है based on market price, दूसरा होता है based on intrinsic value, जो intrinsic value के उपर based है, उसमें intrinsic value दिया हुआ है, intrinsic value of S limited would be 25 per share on its acquisition, मतलब 25 रुपे का वो उसका share है, intrinsic value मतलब real value, और दूसरा है मेरा based on market price, अब market price per share तो वो लोग ने दिया वाई है question में, देखो जरा, यह रहा, market price per share 50 and 20 रुपीज, तो बस 20 by 50, अपनों करते हैं न, swap ratio कैसे find करते हैं, market price per share of target company, upon market price per share of acquiring company, so 0.4 के ratio में, we can give them shares, दूसरा intrinsic value, so for 25 रुपीज, अपना market price कितना है, if nothing is given, intrinsic value and market price is same for acquirer limited, which is 50, तो यह तो 0.5 is to 1 के इसाब से, या 0.4 is to 1 के इसाब से, we can decide their share exchange ratio, market price के इसाब से 0.4, intrinsic के इसाब से 0.5, sir, intrinsic कहां पर दिया है, इसका 25 दिया है, उसका नहीं दिया है कुछ, तो it is market price, dun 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 dun, समझ में आया, so यह देखो, यहाँ पर यहाँ पर लोग ने decompose करना सीखा इदर, और यह decompose को solve करना सीखा, in this question, 2-3 questions है, same line के उपर, exam में आ सकता है, do it properly, चलते हैं इसी बात के उपर, आगले concept के उपर, which is swap ratio based on weights, यहाँ पर swap ratio filed out करना है, कैसे, normal तरीके से यह आपको find out करना है, यहाँ पर swap ratio, बट, एक, नहीं, दो, नहीं, तीन, यहाँ पर variations दिये है, तो in general, बहुत simple है, in general, अपर लोग swap ratio कैसे find out करते हैं, से मिरको अगर same market price पर share रखना है तो, market price of target upon market price of acquirer, बराबर है सर, अगर मिरको EPS same रखना है तो, market price, EPS of target upon EPS of acquirer, बराबर है, book value per share same रखना है तो, book value per share of target upon book value per share of acquirer, तो, यह तो अपना general तरीका है, अब मैं बोलता हूँ, तीनों मिरको, तीनों का combination पर मिरको calculate करना है, swap ratio, तीनों के combination पर कैसे होगा, मैं आपको दूसरा question पर पूछूँगा, कि उसका weights कितना है, कितना weight देना है book value per share को, कितना weight देना है earning per share को, कितना weight देना है market price per share को, और उसी साब साब काल्कुलेट करके बता दो, क्या बोलते हूँ, वा सर एकदम perfect, बस exactly this is what is happening here, so book value per, अगर EPS के basis पर है, तो EPS of target upon EPS upon acquire यह तो अपन करते ही है, multiply by, multiply by weight of EPS, समझ में आई बात, तो it is everything is same, खाली multiply by weights एक add करना है, आओ एक-एक sum करते हैं इसके basis पर, very easy, following information is related for the acquiring of, यह भी आपके ICI module का ही question है, of Abhiman Limited and target company Abhishek Limited, यह है हमारा acquirer, Abhiman is the acquirer, Abhishek is the target, promoters holding 50-60%, बाकी सारा information दिया है, share capital, reserves and surplus, इसमें और एक adjustment आएगा, वो भी बता दूँगा आपको, paid up value per share, free float market cap, PE ratio, Trident is interested to do justice to the shareholders of both the companies, उसके लिए उसने एक swap ratio weights बना है, book value का, earning per share का and market price का, अपने को swap ratio based on weights find out करना है, आओ calculate करते हैं, बाट उसके लिए अभी में को book value per share चाहिए, earning per share चाहिए, market price per share चाहिए, कुछ भी नहीं है मेरे पास, PE ratio है, पर earning per share नहीं है, तो चलो आओ सब calculate करते हैं, तो earning per share अपने लोग कैसे calculate करना चाहेंगे, यहाँ पे मेरे पास share capital है, यहाँ पे मेरे पास resource and surplus है, और और कुछ information दिया है क्या, जिससे मैं मेरे earning per share के उपर पहुँच जाओंगा, बहुत easily मिल जाएगा मेरे को, बता है आपको कैसे देखो, यहाँ पे आपने लोग क्या करेंगे बता है क्या, मार्केट प्राइस पर share कैसे find out कर सकते है ना वो देख लो, सर वो कैसे find out करेंगा, अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे दियावा है free float market cap, तु सर उससे क्या होगा, आओ देखो बता दो, free float market cap है 400, प्रोमोटर्स होल्डिंग है 50%, मतलब outsiders holding 50%, समझे क्या तुम लोग देखो, एक है मेरा free float, free fund नहीं, free float, एक है मेरा free float, और दूसरा होता है मेरा promoter, दोनों मिलाके बनता है मेरा 100% shares, दोनों मिलाके बनता है मेरा total 100% shares, अब यह जो मेरा इधर promoter है, यह जो मेरा इधर promoter है, this represents 50%, this represents 50% and अगर यह 50% represent कर रहा है, मेरा total shares तो 100% होगा, मेरा total shares तो 100% होगा, जी सर, total shares 100% होगा, तो इसका मतलब मेरा free float भी 50% है, अच्छा, मेरा free float market capitalization, 400,00,000 होगा, दा आंसर इस, मेरे को मिल जाएगा यहाँ पे total कितना 800,00,000, अब अगर मेरा free float का 400,00,000 है, अगर मेरा free float का 400,00,000 है, तो कहना इसे total मेरा 800,00,000 है, total मेरा 800,00,000 है, आर वी clear everybody, यह सर, absolutely clear, तो इससे क्या मिलेगा सर, total market cap अगर मेरे को मिल जाता है, मैं उसको divide कर लूँँगा, देखो मेरा total market cap आगया, यहाँ पे था, यह खाली free float का market cap है, total market cap कितना है मेरा, 800,00,000, कैसे, क्योंकि अगर free float 50% है, और उसका 400 है, तो total 800,00,000 हुआ, correct, divide by number of equity shares करूँगा, तो मुझे मेरा market price पर share मिल जाएगा ना बच्ची, आभी clear everybody, so, 800,00,000,000,000 total market cap आगया मेरा, divide by number of equity shares, number of equity shares मुझे बहुत यहाँ से मिल जाएगा, 200,00,000,000 rupees का share capital है, paid up value per share है, 100,00, 200,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 तो 400 divided by 10 में करूंगा तो मुझे एर्णिंग पर शेर मिल जाएगा 40 पर शेर का बहुत ही इधर तोड़ा ऐसे में किया है यहां पर आप लोगे पास प्रोपर सिस्टमेटिक चीजे अवेलेबल है प्लस दूसरा बुक वैलू पर शेर फाइं करना वो तो एकदमी इस यह बुक वैलू पर शेर इस वाँ शेर कैपिटल प्लस रिज़स और सब्लस टिवाइड बाइन नंबर अप एकविटी शेर कितना है बोलो तु लाक शेर सो 500 में को मिल जाएगा, वैल्यू पर शेर, आर्वाइट एवरिबोड़ी, ये रहा, वैल्यू पर शेर, 500 ये लब, ये रहा मेरा, मार्केट प्र शेर, 400, एन EPS में को मिल जाएगा, 40, EPS में को मिल जाएगा, 40, एई, समझी कोड़ी हुँ, अब मेरा टोटल, 100 प्लस 500 यहाँ पर देखो, 600 लैक्स का मेरा इधर, टोटल बुक वैल्यू है, डिवाइट बाई, नमबर आफ शेर, मेरा नमबर आफ शेर, देखो कितना इधर, शेर कैपिटल, 100 लैक्स, डिवाइट बाई, 10 पर शेर, यहाँ पर आजाता है, 10 लैक्स शेर, 600 बाई, 10 लैक्स शेर, मेंको मिल जाता है, बुक वैल्यू पर शेर, बाइकि मेरे को यह, मेरा वो लॉजिक यूज करके, मार्केट वैल्यू, मार्केट वैल्यू पर शेर मिली जाएगा, यहाँ पे थोड़ा उपर नीचे हो गया है यह 32 है यह 4 है so 32 divided by 4 market price EPS इसका हो जाता है and that's it हो गया answer आ गया तो मेरा जो first part था swap ratio का अब वो मेरे लिए बहुत easy हो गया है क्योंकि मेरे पास market price per share of target और acquirer दोनों आ गया जो मेरे पास यहाँ पे कहीं पे भी इसका नामों निशान नहीं था अब मेरे पास वो सारी जीज़े मैंने free float को use किया जिससे मुझे promoters का percentage पता चला उसको मैंने apply किया free float के percentage पे मुझे total market cap पता चल गया total market value पता चल गया divide by number of shares किया market price per share पता चल गया अब देखो EPS of target अपन EPS of acquirer इंटू swap पर इंटू weights इंटू weights इंटू weights EPS of target कितना है आप कि एपीएस ऑफ टारगेट कितना है इपिएस ओक्र हेट 50 इधर रमने लिफस दिया पॉत ह्टी इपिएस ऑफ इधर कितना है धो है इंटो जयए ह youtube कितना है क्वेश्च्चंग वह था बेड़ के ठाट है नहीं वहjinा है EPS का वेट है 50% तो हमने ले लिया है अपर 50% हो गया मेरा कितना 40 by 8 इंटो 50% 2.1 उल्टा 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 EPS of Target ना बेटा EPS of Target EPS of Target 8 EPS of Acquire 40 so 8 by 40 into 0.5 and this is 0.1 समझ में आया ऐसे ही बाकी का भी मैं कलकुलेट कर लूगा EPS 0.1 अलो बुक वैल्यू का इदर रेशियो आगया 0.03 market price का आगया 0.03 add कर दो तीनों को अपने को मिल जाता है 0.15 अपने को मिल जाता है 0.15 and guys this is the this is the swap ratio 0.15 तो 100 के सामने 15 परसंट शेर्स मिलेगा 100 के सामने 15 परसंट शेर्स मिलेगा यहाँ पे मेरे पास 100 लाक है तो उसका 15 परसंट मिलेगा 100 यह अपने को मिल जाता है रूपीज आफ्टर अक्विजिशिशन अस्यूमिंग पी रेशियो रिमेंज अंचेंज तो देखो यह 150 लाक तक आप लोगों को सब लोगों को समझ में आ गया पॉइंट वन फाइब का स्वाप रेशियो आपको समझ में आ गया है बुक को वैल्यू देखो अगे नहीं टेलिगा फॉर्मिलास वही रहेगा स्टार्टिंग से इपीएस अपन टार्गेट इपीएस ऑफ टार्गेट अपन इपीएस ऑफ अक्वाइर इन्टू इन्टू वेट्स वेट्स कितना है फिफ्टी परसेंट क्वेशन में दिया हुआ है अब पोस्ट अक्विजिशिशन बुक वैल्यू पर शेर में को फाइंड करना है एक यहां पे बहुत बड़ा कैच है बाकी सब सिंपल है अब सुनो शेरोल्डर्स फंड अपन लोग और नमबंच औफ एक्विटीश इसको अपन लोग ने कितना स्य दिया फिस को मैं रे टोल मेरा नमबंड और हिक्विटी श्थ हो गया 3.500 अब शेरोलडर्स फंड मेरा कितना है वो में ब्लकु यहांपर फोडल्स केस्पाइये थी गर्रेंब मेरा 3.5 लाइक कैसे क्योंकि उसका उसको आपने 0.5 शेर का रेश्यो दिया है बस कैसे 100 लाइक इंटू 0.100 लाइक डिवाइड बाई 10 इस 10 लाइक इंटू 1.1 पॉइंटू 0.15 का तो 10 अब अपने को कैलकुलेट करना है तो अपने पासे 800 लाइक है यह हंड्रेट लाइक अब हो गया 150 लाइक समझ गया एक सबसे बड़ा कैच है जिसके लिए मैं यह पुरा सम करवा रहा हूं यह है सबसे बड़ा कैच सब क्या यह बताओ ना बताता हूं शेयर कैपिटल अब मेरा देखो यहां पर क्वेश्चन ने क्या बोला है पता है क्या assuming P ratio of this remains unchanged and all assets and liabilities of abhishek are taken over at book value मतलब समझो यहां पर टोटल इसका बुक वैल्यू कितना है 600 लैक्स बराबर उसमें से हमने इसको 150 लैक्स का शेयर्स दे दिया अब जो बचाना 450 लैक्स that will be your reserves and surplus तो जो 500 लैक्स था उसके जगे पर अब मेरा तो यहां पर 200 800 150 तो है अपने पास यह 500 की तगे पर 450 हो जाएगा क्योंकि 50 लैक्स एक्स्ट्रा उसको अपन लोग ने शेयर कैपिटल के नाम पर दे दिया है वह यहां से माइनस हो जाएगा वह यहां से माइनस हो जाएगा वह यहां से माइनस हो जाएगा तो टोटल 1250 प्लस 350 16 00 divided by 3.5 लैक 457.14 पर शेयर सब्सक्राइब करें सकते हैं टोटल प्रॉफिट वह तो पहले से अपने पास है अभी होगे एक फॉर्मिला समझो EPS is equal to NPAT upon number of equity shares बराबर है हा सर बराबर है अब इसके पहले वाले इससे मेरा इधर EPS आ गया है 40 मेरा इधर number of equity shares आ गया है 2 lakh कैना इससे मुझे मेरा NPAT मिल जाएगा कितना 80 lakhs 80 lakhs समझेगी नहीं राइट सेम यह भी 80 lakhs आ जाता है यहाँ पर मेरा 160 lakhs का total earnings profit after tax divided by 3.5 lakh equity shares मेरे को मिलिए 45.7 फिर क्या पूचा है देखो जरा प्रमोटर्स होल्डिंग पूचा है प्रमोटर्स रिवाइस होल्डिंग इन अभिमान लिमिटेड तो देखो प्रमोटर्स होल्डिंग कितना है 60 परसेंट तो 150 का 60 परसेंट तो अभी 1.5 lakh shares दिया ना तुम्हारे को इंटू 60 परसेंट कितना हो गया 0.9 lakh shares यह भी आ जाएगा इधर ही 0.9 lakh shares समझ में आ गया अभिमान का तो जो था वही रहेगा तो तो पहले का 200 lakh का total share capital divide by 100 तो 2 lakh shares था इंटू 50 परसेंट 1 lakh shares यहां पर 1.9 lakh shares हो रहाएगा promoters का total 3.5 lakh shares है ही मेरको पता ही है तो promoters holding post acquisition विल भी 54.29 परसेंट जो पहले 50 परसेंट ता भी हो गया 54.29 समझ में आ गया गाईज फिर फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन तो वह तो अभी मेरा 3.5 में से 1.5 3.5 में से 1.5 अगर मेरा दे दिया है मैंने 3.5 में से 1.9 अगर मैंने promoter के पास है मेरा तो मेरे पास 1.6 बचा इंटू market price per share तो EPS इंटू 10 P ratio remains unstained to 457.1 is the market price per share is the market price per share got it so market price per share 457.1 into number of shares 1.6 lakh तो मुझे मेरा market capitalization मिल जाता है 731.36 lakhs समझे वाओ वाओ वाड़ साम यार नस साम है ना किसी लिए सात में कर वा दिया also calculate also calculate book pen तो लेके पैटे ही होगे ना यार starting से बोल रहा हो number of shares earning per share and book value per share if after acquisition your request issue donor shares in ratio of 1 is to 2 and split the stock share as rupees 5 fully paid current shares कितना है मेरा post acquisition shares post acquisition कितना है मेरा number of shares post acquisition कितना है मेरा can I say 3,50,000 so 3.5 lakhs done done अब क्या बोला है issue bonus shares in the ratio of 1 is to 2 1 is to 2 का मतलब क्या होता है 1 share for 2 shares 1 is to 2 so 1 share bonus में मिलेगा for 2 shares मेरे पास already 3.5 lakhs shares है तो मेरे को bonus कितना मिल जाएगा 3.5 divided by 2 and that is 1.75 lakhs share समझे so सुनो 3.5 lakhs shares है post acquisition अब bonus और आ रहा है 1.75 lakhs share so 1.75 plus 3.5 and this is and this is 5.25 and this is 5.25 lakhs shares 5.25 lakhs shares and split the share as rupees 5 each fully pay क्या सूपर पॉइंट है यार यह अदब या हुम दिल खुश हो जाए ऐसा पॉइंट है क्या यह इसमें मैं बताता हूं आजा क्या पॉइंट है सुनो अभी share split का मतलब क्या होता है सुनो समझो एक share है rupees 100 का rupees 100 का अब मैं इसको बोलता हूं split shares split shares by at or make it off five each fully paid and make it five rupees shares तो क्या हो जाएगा कैना इस से अगर मेरे को यह चाहिए rupees five तो क्याना है से मेरे को यहां पर number of shares 20 shares कर देना पड़ेगा अधर one shares multiply by 20 कर दिया तो 100 divided by 5 कर दिया तो मुझे मिल गया 20 shares so basically multiply by number of shares will be multiplied by 20 so that मेरा इधर match हो जाए one share of 100 और 20 share of five is equal to 100 एक ही बात है एक ही बात है ना बस यहां पर भी वही करना है अपने को यहां पर भी वही करना है split the share as rupees 5 each fully paid अभी आपके पास कितना shares है बेटा अभी आपके पास कितना shares है अभी अपनों ने calculate किया न हाँ सर टोटल 5.25 लाक शेर अच्छा अब इसको multiply by 20 कर दो multiply by 20 कर दो तो कितना हो जाता है तो 5.25 इंटू 20 सार 105 लाक शेर्ज ओफ फाइव इच मेरे पास मैं ऐसा बोलू 5.25 लाक शेर्ज ओफ हंड्रेड इच या at the rate अगर मेरे को इसको 5 बनाना है तो क्या हो जाएगा यह divided by 5 अगर है यह multiply by 20 हो mathematics at your level you should know it 5.25 लाक शेर्ज इंटू 20 इंटू 5 करूं या 5.25 लाक इंटू 100 करूं बात तो एक ही है अब मेरे णामरावोव शेर्ज देखो यह दो चीज की व्ज़े समझे एवरीबाड़ी क्लियर है दन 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 है तो चाहिए तो ठीक है चाह अर्निंग पर शेर आया फिर बाद में और एक है बुक वैल्यू पर शेर बुक वैल्यू पर शेर तो देखो मेरा वैल्यू तो जो है वही रहेगा बुक वैल्यू मेरा है शिक्सटीन अंड्रेट लैक्स वह उतना ही रहेगा बस डिवाइड बाइन अंबर आफ शेर अभी मेरे 5.25 लैक्स हो जाएंगे सब्सक्राइब करना पड़ेगा यह लोग ने सब 1075 कैसे लिए वो भी बता देता हूं आपको डूंट वारी इंस्टिटूट ने जो किया है तो देखो मेरा शेर कैपिटल आस सच चेंज नहीं हो रहा है मेरे पास अभी भी 525 लैक का ही शेर कैपिटल है अब ध्यान से समझन नहीं मेरे पास मेरे पास 350 लैक का शेर कैपिटल था मैंने 175 lakh दिया काहा से reserves से bonus आदमी कहा से देता है reserve से देता है ना उतना reserves मेरा कम हो गया तो मेरा 800 minus 175 हो गया reserve कितना हो गया 625 प्लस जो मेरा 450 है वो तो है 1625 plus 450 कितना हो था 1075 एंड यह अब हो गया 525, so 525 प्लस 1075 is the total book value which is equivalent to 1600 only तो मैं directly भी ले सकता हो और जस्ट यहां पर बता रहों इंस्टीट्यूट ने क्या किया मैं आपको खाली logics clear करो समझ रहे हैं आप लोगों divided by number of shares 105 lakh shares कुछ चीजे लिखके साथ साथ में करोगे तो आएगा मैंने logically सब चीजे बता दिया इस सम्की अब यह सम लिया है मैंने इसलिया ताकि एक अच्छे लेविल का सम भी हो जाया अपना revision में और क्या चाहिए राइट so that's how the whole system works as regards swap ratio as regards the swap ratio अच्छा everybody so split bonus I hope सारे adjustments आप लोग ने धंक से समझ लिये and कर भी लिये free float market cap उससे market cap overall promoters holding everything everything is is now sorted but इसमें ध्यान रखने है कुछ कुछ चीज़े EPS post merger कैसे अपना book value change हो रहा है post merger अपने को देखना है कि यार कैसे मेरा पोस्प्लिट कैसे मेरा bonus और स्प्लिट दोनों का impact देना है वो सब ध्यान में रखके चल रहे हैं लास्ट कॉंसेट ऑफ दे चाप्टर इस impact of merger on both EPS of both the companies बहुत इसी सबसे पहले post merger EPS क्या होता है वो तो अपने को पता ही है अपने को मिल जाएगा या पर टार्गेट कंपनी का भी मेरको अगर find out करना है तो प्री मर्जर EPS क्या होगा इसमें तो जो post merger EPS acquire multiply by swap ratio EPS of the merged entity multiply by the swap ratio ओ गया अब एक सम कर लेते हैं and with this we will be done I see I question ले रहा हूं हर question आप लोगों के साथ almost solve कर लिया है मैंने with the concepts as and when required simple सा सा मैं equity shares MPS और market EPS और market price दिया है मुझे फटा फट से इधर ही click हो जाता है कि मेरको P ratio भी निकाल लेना है which is 250 divided by 46.25 बोले कि ना बोले जैसे ही अब मैं यह देखता हूना मेरे दिल में एक आग लग जाती है कि calculate करने के लिए कि यार P MPS दिया है और EPS दिया है और P ratio में find ना करूँ ऐसे तो हलात नहीं है next illustrate the impact of merger on EPS of both the companies impact of EPS on both the companies of impact of merger क्या अब मर्जर का रेशियो क्या है का swap ratio exchanging 0.7 of its shares simple है एक दम सो post merger EPS के आ जाएगा अपना देखो एक तो इसके 10 lakh shares है प्लस इसके 4 lakh into 0.7 तो 2 lakh 80,000 so can I say 12 lakh 80,000 shares total earnings profit after tax यह भी अपने को आराम से मिली जाएगा सी इक्विटी शेर्स है मेरे पास and EPS है what is profit after tax EPS into number of shares ऐसे नहीं समझना है ऐसे देखो EPS is equal to Pat upon number of shares मेरे पास EPS है मेरे पास number of shares है यह दोनों जब जाके मिलेंगे Pat मिल जाएगा मिल गया Pat क्यूंकि मेरेको इस मिल गया है तो यह देखो कितरा है मेरा Pat profit after tax 4 crore and 1 crore 12 lakhs total 5 crore 12 lakhs divided by 12 lakh 80,000 divided by 12 lakh 80,000 is equal to 40 per share so post merger EPS is 40 pre-merger 40 था no impact इसका इसका प्री मर्जर था इसका प्री मर्जर कितना था EPS 28 था अभी B2080 रहा क्योंकि 40 into 0.7 28 तो कुछ और ratio लाओ तो कुछ चेंज आएगा तो उन्होंने second part में बोला है अब ऐसा करो 0.7 का ratio मत रखो आप share exchange ratio रखो one is to one का आप share exchange ratio रखो one is to one का और देखो क्या impact आता है assuming P ratio is same चलो अगर share exchange ratio one is to one का करते है तो किसको फाइदा होगा logically के नहीं से ABC को फाइदा होगा see XYZ is the acquirer hello XYZ is the acquirer and ABC is the target ठीक है पहले उसको एक share के बदले 0.7 शायज मिल रहा था अब शाने को एक shares के बदले पे एक share मिल रहा है तो यह तो यार ABC के लिए तो मतलब बलता ना चांदी हो गई उसकी तो चांदी हो गई उसकी तो उसी को benefit मिलने वाला आप देखते है लॉजी कली तो अपने को बता ना है गें फ्रॉम मर्जर बहुत इसी है अब पहले 10 लाग शेर के सामने कितने उसके चार लाग के सामने टू लाग एटी थे पूरे चार लाग मिलेंगे तो 10 प्लस 414 तो 5.12 लाक डिवाइड बाइफ 14 लाक वस यह कितना आता है फाइफ रोट ट्वेल लाक डिवाइड बाइफ 14 लाक इस इक्वल तो 36.57 36.57 का अर्निंग पर शेर निव अर्निंग पर शेर आ गया पी रेशो उसने बोला है और चेंज रहेगा मुल्टिप्लाइबाइब 6.25 तो यह आ गया मेरा 228.56 हलो 228.56 यह मेरा आ गया मार्केट प्राइज ऑफ शेर किसका इन जनरल अक्वैर लिमिंटेड का पोस्ट इशू उसके पहले उसका कितना था उसके पहले एबी सी लिमिंटेड का कितना था 160 तो 68.56 अब यहाँ पे विक्कॉज 1 इस्टु 1 का रेशियो है तो इधर मल्टिप्लाइबाइब यह किसी को पता नहीं चला बट उन्होंने स्वाप रेशियो से मल्टिप्लाइब कर दिया है बट वन ही है तो दिखा नहीं किसी को तो पोस्ट मर्जर अक्वाइर का शेर प प्रेशियो भी 1 इस्टु 1 ही है तो मतलब यह पूरा का पूरा उसी को भी लॉंग करता है पहले था 160 अब 68.56 हो गया उसके लिए इंपक्ट अमेजिंग यही अगर एक्सवाइज की बात करू तो विचारे का लॉस हो गया पहले था 250 अब 228.56 एक का फाइदा तो दूसरे क का लॉस होना ही है यह तो रीत है अपनी राइट सो यह हो गया 21.44 अब लास्ट में उसने क्या बुचा है यह नो लॉस्ट यह भी हो गया डिटर्माइन दा मैक्सिमॉम एक्सजेंज रेशियो अक्सप्टिबल तो शेरोल्डर्स ऑफ एक्स वाइज लिमिटेड तो शेरोल् मार्केट वैल्यू इफेक्ट ना हो राइट सो अर्निंग्स आफ्टर मर्जर तो वह तो 5.12 लेक्स है राइट मुल्टिप्लाइबाए पी रेशियो से मेरको मार्केट कैप मिल जाता है फॉस्ट ना फॉसमें आप लोगों को यह चीज बताई थी सुनो इधर देखना अभ मेरेशियो इंТू अफ्त आफ्ट एकस यह रएकक hè आपके पास फैव क्रो ट्वल्लाइक्स 5 cro 12 lakhs is the earnings is the profit after tax multiply by P ratio अपने पास अवे लेवल है क्योंकि उसने बोला है P ratio remains unchanged तो मुझे मिल जाता है market value of the firm after merger क्योंकि pat after merger है P ratio after merger है market value of the firm after merger existing shareholder बोलते बॉलते बॉस हमारा 10 lakh into 250 already हमारा value 21500 lakhs है तो नहीं कंपनी को 700 lakhs से जाधा value नहीं देना है नहीं कंपनी को 700 lakhs से जाधा value नहीं देना है ओके एक शेयर का value है price at 250 so maximum we can give them total number of shares to be issued 2.8 lakhs which is 70% जो हम लोग ने पहले ही calculate किया इसी के साथ होता है Mergers and Acquisitions का भी session complete guys how is it going so M&A corporate valuation forex there it is I am sub sub चीज़े theory lectures everything done please do comment आपका पैसा तो नहीं लग रहा है ना comment करते रहने का कि वह कैसा लग रहा है कि सर यह चीज़ अच्छी लगी यह चीज़ अपने और आप प्रोवाइड कर दो यह वाली चीज़ भी तो सही है ना तुम लोग मांग लेते हो कि सर यह M&A का lecture दे दो सर फॉरेक्स का lecture दे दो दे दिया फिर कैसा लगा how is it going benefit हुआ शेर कीज़ेगा किसके साथ जुनियस के साथ जबूरत है भई हम भी बताए ना येस हम भी AFM में उत्रहीं champion है जैसा हमारे students को चाहिए यह बलता है पॉबलिक चालो time for me to say very very happy for each one of you so that अपना अभी सारे रिविशन lectures almost done है अब एक्जाम के दिन पर आपको क्या करना है आपके पास फूला प्लेलिस्ट है एक भी चैप्टर option में नहीं चोड़के जाओगे यह अभी आप लोग में मुझे सुनेंगे smoothly हो जाएगा कोई problem नहीं है इस subject में अब अपने को clear करेंगे ठीक है ठीक स्माइलिंग थैंक यू अस्ता लाविस्टा बबाए